नेक्स्ट है हमारी exercise 14F। देखते हैं इसके पार्ट नंबर 1 का question नंबर 1, जिसमें हमें ए बी सी डी एक रेक्टेंगल construct करना है इन गिवन मेजरमेंट्स का यूज करके। तो जब भी हमारे पास इस तरह के क्वेश्चंस आते हैं तो हम सबसे पहले उसका एक रफ स्केच ड्रॉ करते हैं। तो यहाँ पे मैंने ऑलरेडी एक रफ स्केच ड्रॉ कर लिया है जो इस तरह से है, ठीक है। इसमें ए बी 6 सेंटीमीटर है और बी सी 5 सेंटीमीटर है। और जो रेक्टेंगल होता है ना उसका हर एक जो एंगल होता है वो होता है 90 डिग्री का। तो मैं यहाँ पे एक जो एंगल है उसको construct करूंगा, ठीक है ना, बी पे। तो देखिए इस रफ स्केच का यूज करके हम किस तरह से जो ये रेक्टेंगल ए बी सी डी है इसको construct करते हैं। तो यहाँ पे जो ये बेस लाइन है ना ए बी, मैं इसको लेता हूँ। तो मैं पहले इसको ड्रॉ कर लेता हूँ ए बी 6 सेंटीमीटर, वो मैं यहाँ पे ले लेता हूँ, ठीक है ना। तो ये हो जाएगा A B equal to 6 centimetre. तो मैं इस तरह से ले लेता हूँ यहाँ पे, ये आ गया मेरे पास 6, ठीक है। इसका मैं लिख देता हूँ जो जैसा कि इसमें रफ स्केच में है ए बी, तो ये है 6 सेंटीमीटर। मुझे बी पे 90 डिग्री का एंगल construct करना है यहाँ पे, तो मैं ले लेता हूँ इस पे। अब जरूरी नहीं था कि आप बी पे ही करें, आप ए पे भी कर सकते थे, ठीक है। तो मैं बी पे construct कर लेता हूँ 90 डिग्री का एंगल, तो ये हो जाएगा यहाँ पे, ठीक है। देखो इधर मैं क्या करता हूँ, एक आर्क लगा देता हूँ 180 डिग्री की, तो ये मैंने आर्क लगा दी यहाँ पे, ठीक है, कुछ इस तरह से। अब क्या करते हैं, जहां पे इसने इधर मीट किया है यहाँ पे स्टील पॉइंट रखता हूँ मैं इसका कंपास का, और एक 60 डिग्री एंगल की आर्क लगा देता हूँ। तो ये 60 डिग्री की, जहां पे 60 डिग्री का किया था इसने, वहीं से एक और आर्क लगा देता हूँ जो होती है 120 डिग्री की, ठीक है। तो ये 120 डिग्री की। अब 60 डिग्री से मैं ऊपर की तरफ एक आर्क लगाता हूँ, ठीक है ना, क्योंकि मुझे 90 डिग्री का एंगल बनाना है। तो इन दोनों का जो बाइसेक्ट है वो होगा 120 और इसका 60 का, वो क्या होगा 90 डिग्री होगा। अब मैं 120 से लगा देता हूँ, ठीक है, इधर वापस से लगा देता हूँ क्योंकि कंप्लीट नहीं हुई है ये, तो मैं यहाँ से लगा देता हूँ, ये इसको कंप्लीट करेगी। तो जहाँ पे इसने इंटरसेक्ट किया है, ठीक है ना, इन आर्क्स ने, उधर से मैं एक क्या करता हूँ, लाइन ड्रॉ कर लेता हूँ। तो यहाँ से मैं लाइन ड्रॉ कर लेता हूँ ये इस तरह से, ठीक है। इसको ले लेता हूँ मैं एक्स, क्लियर। अब क्या करते हैं, यहाँ पे देखो रफ स्केच में बी सी जो है आपका वो है 5 सेंटीमीटर। तो मैं क्या करता हूँ, बी सी को क्या करता हूँ, कट करता हूँ 5 सेंटीमीटर पे, ठीक है ना, बी एक्स से। तो यहाँ से बी से मैं ले लेता हूँ। तो इसके लिए मैं क्या करूँगा, कंपास को फिक्स करूंगा 5 सेंटीमीटर, ठीक है। ये मैंने फिक्स किया कंपास को 5 सेंटीमीटर, और यहाँ से बी से एक आर्क लगा दी, ठीक है ना, यहाँ पे बी एक्स को कट करते हुए किस पे, बी सी पे। तो ये पॉइंट आ गया मेरा यहाँ पे सी, ठीक है। अब मुझे क्या करना है, जो यहाँ पे ये पॉइंट है ना ए, इससे एक 5 सेंटीमीटर रेडियस की आर्क लेनी है। ये 5 सेंटीमीटर थी। अब यहाँ पे तो कहीं लिखा नहीं हुआ है, लेकिन हमें पता है कि जो रेक्टेंगल है ना उसकी जो अपोजिट साइड है वो होती है इक्वल। अगर मेरे पास बी सी 5 सेंटीमीटर है, देखो यहाँ पे आ गया ए बी सी, तो इसका मतलब यहाँ पे कहीं डी होगा, तो ए डी कितना आएगा, 5 सेंटीमीटर आ जाएगा। तो इसीलिए मैं क्या करूंगा, 5 सेंटीमीटर रेडियस के एक आर्क लगा दूंगा। ये ऑलरेडी मेजर है 5 सेंटीमीटर, ठीक है ना, पहले से फिक्स है ये। तो यहाँ से मैं ए से एक 5 सेंटीमीटर रेडियस की आर्क लगा देता हूँ, ठीक है, कुछ इस तरह से।
ये लग चुकी है 5 सेंटीमीटर रेडियस की आर्क। अब मैं क्या करूंगा, यहां से सी से प्रीवियस आर्क को कट करते हुए एक 6 सेंटीमीटर रेडियस की आर्क लगा दूंगा जो इंटरसेक्ट करेगी किस पे, डी पे। सी से यहां तक डी तक 6 सेंटीमीटर की आर्क क्यों, क्योंकि यहां पे मेरे पास ए बी, जब मैं रफ स्केच में देखता हूं तो ए बी है ना, यहाँ पे इसके अपोजिट में होती है सी डी, तो रेक्टेंगल की जो अपोजिट साइड है वो होती है इक्वल। जब ए बी मेरे पास 6 है तो सी डी भी 6 होगा, तो इसलिए मैं 6 सेंटीमीटर रेडियस की एक आर्क लगा देता हूँ, ठीक है ना। मैंने कंपास को फिक्स किया इस पर और यहाँ से सी से एक 6 सेंटीमीटर रेडियस की आर्क लगा दी जो पिछले वाली आर्क को इंटरसेक्ट करती है किस पे, डी पे। अब क्या करता हूं मैं यहाँ पे ए डी को और सी डी को ज्वाइन करा देता हूँ। तो ये मैंने ज्वाइन करा दिया किसको, ए डी को, और ये मैंने ज्वाइन करा दिया यहाँ से इसको सी डी को, ठीक है। तो मैं यहाँ पे ले लेता हूँ सी डी, ये ज्वाइन कर लिया इन्होंने, क्लियर। तो इस तरह से जो हमारा ये रेक्टेंगल ए बी सी डी है वो कंस्ट्रक्ट हो जाएगा इन गिवन मेजरमेंट्स का यूज करके। अब बात आती है इसके स्टेप्स ऑफ construction की, तो वो मैंने यहाँ पे पहले ही लिख लिए हैं, ठीक है। तो वो इस तरह से होंगे। तो देखो यहाँ पे क्या क्या किया, सबसे पहले ये स्टेप्स ऑफ construction है। सबसे पहले हमने ड्रॉ किया A B it equal to 6 centimetre, यही किया था हमने। उसके बाद क्या किया हमने, यहाँ पे बी पे एक 90 डिग्री का एंगल बनाया, ठीक है ना। तो मैं यहाँ पे, मैंने यहाँ पे लिख दिया draw angle A B X 90 degree, ये तो किया था हमने, angle A B X 90 degree, ठीक है। उसके बाद हमने क्या किया, उसको कट किया B C 5 centimetre from B X, ठीक है ना। बी एक्स से हमने बी सी पे 5 सेंटीमीटर का कट लगाया एक। From A draw an arc of radius 5 centimetre. फिर हमने क्या किया, ए से यहाँ पे 5 सेंटीमीटर रेडियस की एक आर्क लगाई, ठीक है। उसके बाद हमने क्या किया, सी से एक आर्क लगाई 6 सेंटीमीटर की, यहाँ से सी से एक 6 सेंटीमीटर की आर्क लगाई प्रीवियस आर्क को कट करते हुए किस पर, डी पर। अब हमने क्या करा है, उसके बाद ज्वाइन करा दिया ए को डी से और सी को डी से, ठीक है ना। Now join A D and C D. तो इस तरह से जो हमारा रिक्वायर्ड रेक्टेंगल है ए बी सी डी वो कंस्ट्रक्ट हो जाता है। नेक्स्ट इसके पार्ट नंबर 1 का क्वेश्चन नंबर 5। तो यहाँ पे हमें ए बी सी डी एक रेक्टेंगल कंस्ट्रक्ट करना है इन गिवन मेजरमेंट्स का यूज करके। तो जब भी हमारे पास इस तरह के क्वेश्चंस आते हैं तो हम सबसे पहले उसका एक रफ स्केच ड्रॉ कर लेते हैं। तो यहाँ पे मैंने ए बी सी डी रेक्टेंगल का एक रफ स्केच ड्रॉ कर लिया है। अब हमें क्या करना है, यहाँ पे जो ये मेजरमेंट्स दी गई हैं इनको फिल कर लेना है इसमें। तो ए बी यहाँ पे दिया गया है 6 सेंटीमीटर, तो मैं यहाँ पे राइट कर लेता हूँ 6 सेंटीमीटर, एंड बी डी यहाँ पे दिया गया है हमें 8 सेंटीमीटर। तो ये इसका डायगोनल है, ठीक है। इसको मैं राइट कर देता हूँ यहाँ पे 8 सेंटीमीटर। अब यहाँ पे ना हमें पता है कि रेक्टेंगल के जो एंगल होते हैं, ठीक है ना, तो हर एक एंगल होता है 90 डिग्री का, जो इसका इंटीरियर एंगल होता है। तो यहाँ पे मैं ए पे बनाऊंगा इसको, ठीक है। तो अब हम क्या कर लेते हैं, इसकी बेस लाइन को ले लेते हैं। तो बेस लाइन यहाँ पे दी गई है ए बी 6 सेंटीमीटर, तो मैं यहाँ पे ले लेता हूँ A B it equal to 6 centimetre.
तो मैं इसको इस तरह से यहाँ पे स्केल से मेजर कर लेता हूँ, तो ये आ जाती है यहाँ पे सिक्स सेंटीमीटर, ठीक है। राइट कर देता हूँ मैं ए बी, ये सिक्स सेंटीमीटर। अब हमें क्या करना है, रफ स्केच के अकॉर्डिंग ए पर नाइन्टी डिग्री का एंगल बनाना है, ठीक है। तो मैं ए पे बना लेता हूँ इसका कंपास का यूज़ करके। तो यहाँ पे नाइन्टी डिग्री का एंगल कंस्ट्रक्ट करना है हमें, तो ये हो जाएगा यहाँ पे कुछ इस तरह से आएगा, ठीक है। ये आ गया यहाँ पे। तो जहाँ पे इसने इस बेस लाइन को मीट करा है उधर से मैं क्या करूँगा, स्टील पॉइंट को रखूँगा यहाँ पे और एक सिक्सटी डिग्री की आर्क लगा दूंगा। तो ये सिक्सटी डिग्री की आर्क हो गई। इसके बाद ये सिक्सटी डिग्री से मैं एक और आर्क लगाऊंगा तो ये हो जाएगी वन ट्वेंटी डिग्री की आर्क, ठीक है। वन ट्वेंटी और सिक्सटी का जो बाइसेक्ट होगा वो होगा नाइन्टी डिग्री, ठीक है। तो यहाँ पे सिक्सटी से लगा दूंगा पहली आर्क और उसके बाद वन हंड्रेड ट्वेंटी डिग्री से दूसरी आर्क। तो जहाँ पे इंटरसेक्ट करेंगे उससे मैं क्या करूँगा, एक लाइन ड्रॉ करूँगा, ठीक है। तो यहाँ पे मैं लाइन ड्रॉ कर लेता हूँ इधर से, हम्म, ठीक है। इसको मैं ले लेता हूँ एक्स यहाँ पे। अब क्या करते हैं, इस रफ स्केच में देखते हैं और बी और डी की जो यहाँ पे डिस्टेंस है वो कितनी है, एट सेंटीमीटर है। तो मैं क्या करूँगा, बी पे, बी से मैं इस पर ए एक्स पर एक आर्क लगाऊंगा एट सेंटीमीटर की। तो उसके लिए मैं क्या करूँगा, यहाँ से ना कंपास को एट सेंटीमीटर में फिक्स कर लूँगा। तो ये मैं फिक्स कर लेता हूँ कंपास को एट सेंटीमीटर पे, ठीक है। तो ये मेरा एट सेंटीमीटर आ गया। अब यहाँ से बी से एक आर्क लगा देता हूँ मैं, तो बी से जो आर्क है यहाँ पे लगेगी। तो ए एक्स को इसने कहाँ पे इंटरसेक्ट किया, इसने किया डी पे। तो रफ स्केच के अकॉर्डिंग यहाँ पे डी है तो मैं यहाँ पे डी राइट कर देता हूँ, ठीक है। अब क्या करा देते हैं, हम इनको ज्वाइन करा देते हैं बी और डी को। तो बी और डी को मैं ज्वाइन करा देता हूँ इस तरह से, ठीक है। तो बी डी ज्वाइन हो गए यहाँ पे। अब मुझे क्या करना है, बी से एक आर्क लगानी है कितनी की, जितनी ये ए डी है उतनी रेडियस की। तो ए डी कितनी है, इसके लिए मैं क्या करूँगा, इस कंपास को यहाँ पे रखूँगा और इसको एक बार देख लूँगा यहाँ पे, इस तरह से फिक्स कर लूँगा कंपास को, ठीक है। तो ये इतनी है, ठीक है। तो उतनी ही मैं बी से आर्क लगा देता हूँ ऊपर की तरफ। तो ये मैंने बी से आर्क लगा दी, ठीक है। अब मैं क्या करूँगा, डी से इधर देखो मेरे पास ए आ गया, बी आ गया और डी आ गया, तो बचा सी मेरे पास इसके अकॉर्डिंग। तो डी से मैं एक आर्क लूंगा सिक्स सेंटीमीटर की, जो प्रीवियस आर्क को कट करेगी पॉइंट सी पे। तो सिक्स सेंटीमीटर में कंपास को फिक्स कर लेता हूँ सिक्स सेंटीमीटर पे। तो ये यहाँ पे फिक्स हो गई। अब मैं डी से एक आर्क लगा देता हूँ प्रीवियस आर्क को कट करते हुए, ठीक है, इंटरसेक्ट करते हुए। तो ये इसने इंटरसेक्ट किया, तो ये आ जाती है मेरे पास कितनी, सी, ठीक है। अब मैं क्या कर देता हूँ, इनको ज्वाइन करा देता हूँ। तो ये यहाँ पे ज्वाइन हो जाएगी किससे, बी से सी और सी से डी, ठीक है।
ये इस तरह से ज्वाइन हो जाएगी, ठीक है। तो इस तरह से जो हमारा रेक्टेंगल है वो कंस्ट्रक्ट हो जाएगा साइड और डायगोनल का यूज करके। अब देखिए इसकी जो construction है वो मैंने यहाँ पे पहले ही राइट कर ली। तो construction क्या है इसकी, सबसे पहले हमने क्या ड्रॉ किया, A B it is equal to six centimetre. तो मैंने यहाँ पे राइट कर दिया draw A B it is equal to six centimetre. उसके बाद हमने क्या किया, ड्रॉ एंगल बी ए एक्स। तो ए पे मैंने 90 डिग्री का एंगल ड्रॉ किया ना, तो इस तरह से लिख लिया है draw B A X it is equal to 90 degree. फिर हमने क्या किया है, बी से एक आर्क लगाई 8 सेंटीमीटर की, तो मैंने यहाँ पे लिखा नहीं है, इसको लिख लेते हैं 8 सेंटीमीटर, ठीक है ना। तो 8 सेंटीमीटर की आर्क लगाई इंटरसेक्ट करते हुए ए एक्स को किस पर, डी पर। तो इसने इंटरसेक्ट किया है किसको, ए एक्स को डी पर, ठीक है। उसके बाद देखो हमने क्या किया यहाँ पे, बी से एक आर्क लगाई जितनी हमने ए डी से आर्क लगाई थी, जितनी ए डी है ना उसी तरह से हमने बी से आर्क लगाई इधर ऊपर की तरफ। फिर हमने डी से एक 6 सेंटीमीटर रेडियस की आर्क लगाई, क्योंकि ये जो अपोजिट साइड्स होती हैं रेक्टेंगल की वो होती हैं इक्वल, तो इसीलिए हमने डी से 6 सेंटीमीटर रेडियस की एक आर्क लगाई जिसने प्रीवियस आर्क को कट किया किस पे, सी पे। उसके बाद हमने ज्वाइन करा दिया बी सी को और सी डी को। तो इस तरह से हमारा जो रेक्टेंगल है ए बी सी डी वो कंस्ट्रक्ट हो जाता है वन साइड और डायगोनल का यूज करके, ठीक है। नेक्स्ट इसके पार्ट नंबर 1 का question नंबर 7। तो यहाँ पे हमें डब्ल्यू एक्स वाई जेड एक रेक्टेंगल कंस्ट्रक्ट करना है इन गिवन मेजरमेंट्स का यूज करके। तो जब भी हमारे पास इस तरह के क्वेश्चंस आते हैं तो हम सबसे पहले उसका एक रफ स्केच ड्रॉ करते हैं। तो यहाँ पे मैंने डब्ल्यू एक्स वाई जेड एक रफ स्केच ड्रॉ कर लिया है। अब हम क्या करते हैं, इसमें जो ये मेजरमेंट है इनको फिल कर लेते हैं। तो डब्ल्यू एक्स यहाँ पे मैंने फिल कर लिया है 5 सेंटीमीटर एंड डब्ल्यू वाई है 7 सेंटीमीटर, जो कि इसका एक डायगोनल है, ठीक है। तो अभी हम क्या करेंगे, जो ये रफ स्केच है ना इसका यूज करके ये जो रेक्टेंगल है उसको कंस्ट्रक्ट कर लेंगे। तो जो यहाँ पे बेस लाइन है डब्ल्यू एक्स, मैं इसको बना लेता हूँ सबसे पहले। तो डब्ल्यू एक्स हमें दिया गया है यहाँ पे कितना, 5 सेंटीमीटर। तो मैं यहाँ पे ले लेता हूँ 5 सेंटीमीटर, ठीक है, थोड़ा इधर ले लेता हूँ 5 सेंटीमीटर ये। तो ये आ गया मेरे पास कितना, 5 सेंटीमीटर आ गया, ठीक है। इसको मैं राइट कर देता हूँ जो जितना यहाँ पे है डब्ल्यू एक्स है, और ये आ जाएगा 5 सेंटीमीटर, ठीक है। एक्स पे मैं क्या कर लेता हूँ, एक 90 डिग्री का एंगल कंस्ट्रक्ट कर लूँगा, क्योंकि जो रेक्टेंगल के जो होता है ना इंटीरियर एंगल्स होते हैं, ठीक है ना, वर्टेक्स पे जो एंगल बनता है उसका वो बनता है 90 डिग्री का। तो मैं यहाँ पे एक्स पे एक 90 डिग्री का एंगल कंस्ट्रक्ट कर लूँगा। तो ये हमारे पास कुछ इस तरह से आएगा, ठीक है। यहाँ पे मैं एक्स पे बना लेता हूँ, तो इधर एक आर्क लगा देता हूँ मैं इसको इंटरसेक्ट करते हुए इसकी बेस लाइन को 180 डिग्री की, ठीक है ना। आप कम भी रख सकते हो इसको, क्योंकि हमें 60 और 120 का ही चाहिए 90 डिग्री का एंगल बनाने के लिए, उन्हीं का बाइसेक्ट करेंगे हम। अब जहाँ पे इसने बेस लाइन को इंटरसेक्ट किया है, ठीक है ना, ये, ये वाली आर्क ने, उधर हम स्टील पॉइंट रखते हैं इसका, और वहाँ से 60 डिग्री एंगल की एक आर्क लगा देते हैं। अब हम क्या करते हैं, 60 से एक और आर्क लगा देते हैं सेम ओपनिंग से, तो ये आ जाएगी 120 डिग्री की, ठीक है। तो 60 और 120 का अब करते हैं हम बाइसेक्ट। तो ऊपर की तरफ मैं 60 से आर्क लगाता हूँ एक, और उसी तरह से मैं 120 से एक ऊपर की तरफ आर्क लगाता हूँ, ठीक है। जब प्रीवियस आर्क को कट करती है, जहाँ पे कट करेगी उधर से एक लाइन पास कराएंगे हम, तो यहाँ से ये लाइन पास होगी, तो इधर से ये लाइन जाएगी कुछ इस तरह से। इसको मैं ले लेता हूँ क्या, यहाँ पे ए ले लेता हूँ, ठीक है ना, ए पॉइंट। अब मुझे क्या करना है, इस रफ स्केच में देखेंगे हम तो डब्लू से ना यहाँ पे जो ये लाइन जा रही है एक्स से, इसके ऊपर बनेगी। देखो यहाँ से दिख रहा है ना, एक्स से ऊपर की तरफ जा रही है, तो यहाँ से सेवन सेंटीमीटर की मैं एक आर्क लगा देता हूँ इस पे, किस पे, एक्स ए पे। तो इसके लिए मैं क्या करूँगा, कंपास को फिक्स करूँगा सेवन सेंटीमीटर, ठीक है। तो ये मैंने फिक्स कर लिया सेवन सेंटीमीटर, ठीक है भाई। तो डब्लू से मैं एक सेवन सेंटीमीटर रेडियस के आर्क लगा देता हूँ, जो इसको कट करती है किस पे, वाई पे। यहाँ पे हमें दिया गया वाई, तो यहाँ पे मैं वाई लिख लेता हूँ। अब क्या करना है, डब्लू से एक आर्क लगा, यहाँ पे ना जो ये डब्लू वाई है इसको मीट करा लेते हैं पहले, ठीक है। तो डब्लू वाई को मीट करा दिया मैंने यहाँ पे। अब क्या करना है, डब्लू से एक आर्क लगानी है, कितने सेंटीमीटर रेडियस की, ये लगानी है सेम एज जितना हमारा एक्स वाई था उतना, ठीक है। क्यों लगानी है, क्योंकि जितना एक्स वाई होगा उतना ही डब्ल्यू आई होगा, क्योंकि रेक्टेंगल की जो अपोजिट साइड है वो होती है इक्वल, ठीक है। तो मैं एक्स वाई को मेजर कर लेता हूँ यहाँ पे कितनी है, तो मैं एक्स वाई को इससे कंपास से फिक्स कर लेता हूँ, जितना एक्स वाई है उतना ही मेरा डब्ल्यू जेड होगा, क्योंकि देखो डब्ल्यू एक्स वाई तो आ गए, तो यहाँ पे कहीं ना कहीं पॉइंट एक जेड होगा, ठीक है। तो मैं इधर डब्ल्यू से एक आर्क लगा देता हूँ सेम एज एक्स वाई, तो एक्स वाई जितना ओपन था उतनी ही मैं यहाँ पे आर्क लगा देता हूँ, ठीक है। अब मुझे क्या करना है, जो ये वाई पॉइंट है ना, इससे एक आर्क लगानी है फाइव सेंटीमीटर रेडियस की, क्योंकि जितना एक्स वाई एक्स डब्ल्यू है उतना ही वाई जेड होगा, क्योंकि ये और ये क्या है, अपोजिट साइड है, और रेक्टेंगल के अपोजिट साइड होती है इक्वल। तो इसीलिए मैं क्या करूंगा, इसको फाइव सेंटीमीटर पे फिक्स कर लूंगा कंपास को। तो ये मैंने फाइव सेंटीमीटर पे फिक्स किया इसको, और यहाँ से एक आर्क लगा दी, ठीक है, ये यहाँ पे। अब क्या कर लेते हैं, इसने जो ये पहली बार पहली वाली आर्क थी इसको जेड पे इंटरसेक्ट किया, तो अभी हम डब्ल्यू जेड और वाई जेड को करा देते हैं मीट। तो ये डब्ल्यू जेड से मीट हो गया और ये वाई जेड से मीट हो जाएगा, ठीक है, इस तरह से। तो इस तरह से जो हमारा, अ, ये रेक्टेंगल है डब्ल्यू एक्स वाई जेड, ये कंस्ट्रक्ट हो जाएगा, ठीक है। अभी जो इसके स्टेप्स ऑफ construction है, construction है, वो यहाँ पे कुछ इस तरह से मैंने पहले ही राइट कर लिए हैं। ये इसके स्टेप्स ऑफ construction है। तो सबसे पहले हमने क्या ड्रॉ किया, डब्ल्यू एक्स ड्रॉ किया फाइव सेंटीमीटर। उसके बाद हमने क्या किया, डब्ल्यू एक्स ए एक एंगल बनाया नाइन्टी डिग्री का। फिर हमने क्या किया, डब्ल्यू से सेवन सेंटीमीटर रेडियस की एक आर्क लगाई, ठीक है ना, सेवन सेंटीमीटर राइट कर दूंगा मैं इस पे। From W draw an arc of radius seven centimetre intersecting A X at Y, जो ए एक्स को वाई पे इंटरसेक्ट करती है। अब हमने क्या किया, ज्वाइन करा दिया डब्ल्यू को वाई से। उसके बाद हमने क्या किया, वाई से ठीक है ना, नहीं डब्ल्यू से, फ्रॉम डब्ल्यू, डब्ल्यू से किया था ना हमने, from W draw an arc same as X Y. तो डब्ल्यू से हमने उतने सेंटीमीटर रेडियस की आर्क लगाई जितना कि एक्स वाई था, तो एक्स वाई पे जितना था उतना ही हमने डब्ल्यू जेड से आर्क लगा दी। उसके बाद क्या, डब्ल्यू से आर्क लगाई थी, ठीक है ना। उसके बाद हमने क्या किया, वाई से फाइव सेंटीमीटर रेडियस की आर्क लगाई प्रीवियस आर्क को कट करते हुए जेड पे। फिर हमने ज्वाइन करा दिया किसको, डब्ल्यू जेड को और वाई जेड को। वही मैंने यहाँ पे लिखा है। इस तरह से हमारा जो rectangle W X Y Z है वो कंस्ट्रक्ट हो जाता है। नेक्स्ट है इसके पार्ट वन का question नंबर एट। तो यहाँ पे हमें रेक्टेंगल की जो साइड्स हैं वो रेशो में दी गई है two ratio three and perimeter दिया गया है ट्वेंटी सेंटीमीटर। तो हमें रेक्टेंगल ड्रॉ करना है। तो यहाँ पे हम सबसे पहले क्या करेंगे, इसकी जो साइड्स हैं वो निकाल लेंगे, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे ये दिया गया है लेंथ और ब्रेथ का रेशो, तो यहाँ पे लेंथ है और ये है ब्रेथ, ठीक है। क्या रेशो दिया गया है, अब ब्रेथ तो यहाँ पे कम होगी ना, तो ब्रेथ यहाँ पे होगी टू और लेंथ होगी ज़्यादा, तो ये मैं लिख लेता हूँ थ्री रेशो टू। लेंथ और ब्रेथ का जो रेशो है वो कितना है, थ्री रेशो टू है। तो लिख लेता हूँ लेट लेंथ, ठीक है, and breadth, and breadth be respectively. तो लेंथ और ब्रेथ जो है वो कितनी होंगी, वो three x and two x होंगी, ठीक है ना। मान लेते हैं कि लेंथ और ब्रेथ थ्री एक्स और टू एक्स होंगी। तो पेरीमीटर कितना दिया गया रेक्टेंगल का, तो यहाँ पे मैं लिख लेता हूँ पेरीमीटर ऑफ रेक्टेंगल, ये दिया गया है ट्वेंटी सेंटीमीटर। और पेरीमीटर क्या होता है रेक्टेंगल का, ये होता है two into length plus breadth, ठीक है, ट्वेंटी। तो मैं यहाँ पर रख लेता हूँ लेंथ प्लस ब्रेथ को, ठीक है ना, लेंथ और ब्रेथ को। तो ये थ्री एक्स एंड प्लस में टू एक्स, तो ये ट्वेंटी आ जाएगा। तो टू इंटू ये three x plus two x क्या आ गया, फाइव एक्स आ गया, ये आ गया ट्वेंटी। तो ये आ गया ten x it equal to twenty. तो एक्स इट इक्वल टू ये आ गया ट्वेंटी अपॉन में टेन, कट क्या जाएगा ये टू। तो यहाँ पे एक्स की वैल्यू आ गई टू सेंटीमीटर। अब मैं यहाँ से लेंथ निकाल लेता हूँ, ठीक है। तो लेंथ कितनी आ जाएगी, देखो ये यहाँ पे कितनी थी हमारे पास लेंथ, थ्री एक्स, ठीक है ना, ये मैंने लिया था जो लेट किया था थ्री एक्स। तो इधर मैं लेता हूँ थ्री मल्टीप्लाई एक्स की वैल्यू मेरे पास टू सेंटीमीटर, तो लेंथ आ गई सिक्स सेंटीमीटर। और ये है ब्रेथ, ब्रेथ है मेरे पास टू एक्स यहाँ से, ठीक है ना। तो ये आ जाएगा टू मल्टीप्लाई एक्स की वैल्यू कितनी, टू सेंटीमीटर, ठीक है। तो ये आ गया फोर सेंटीमीटर। तो लेंथ मेरे पास सिक्स सेंटीमीटर आ गई, ब्रेथ आ गई फोर सेंटीमीटर। अब मैं जो रेक्टेंगल है उसको ड्रॉ कर सकता हूँ, ठीक है। तो मैं यहाँ पे एक रफ स्केच बना लेता हूँ इसका, ठीक है। क्या बना लेता हूँ मैं, एक रफ स्केच ड्रॉ कर लेता हूँ। तो रफ स्केच यहाँ पे मैंने ले लिया है रेक्टेंगल का कुछ इस तरह से, ठीक है। मैं इसका नॉमेनक्लेचर अपनी तरफ से कर देता हूँ, इसने यहाँ पे कुछ बताया नहीं है कि आपको ये नाम लेना है उसका A B C D P Q R S. तो मैं यहाँ पे क्या ले लेता हूँ, इसको ए बी सी डी ले लेता हूँ, ठीक है, ये। और जो यहाँ पे लेंथ है ये वाली होगी ए बी, तो मैं इसको ले लेता हूँ सिक्स सेंटीमीटर। और मैं ए डी को ले लेता हूँ कितनी, फोर सेंटीमीटर। और इधर मैं ए पे ले लूँगा नाइन्टी डिग्री का एंगल, क्योंकि जो रेक्टेंगल है उसके सभी जो एंगल होते हैं, ठीक है ना, वो नाइन्टी नाइन्टी डिग्री के होते हैं इसके वर्टेक्स पे। अब क्या करता हूँ मैं यहाँ से जो बेस लाइन है ना इसको ड्रॉ कर लेता हूँ सबसे पहले। तो बेस लाइन क्या है यहाँ पे, ये है ए बी सिक्स सेंटीमीटर। तो मैं बेस लाइन को ले लेता हूँ। तो बेस लाइन आ गई यहाँ से फाइव और ये सिक्स, ठीक है। तो ये आ गई ए बी सिक्स सेंटीमीटर, ठीक है। अब क्या करता हूँ मैं, ए पे नाइन्टी डिग्री का एंगल कंस्ट्रक्ट कर लेता हूँ। तो मैं ए पे बना लेता हूँ यहाँ पे नाइन्टी डिग्री का एंगल, ठीक है। तो ये ए पे आ जाएगा। तो यहाँ से मैं कुछ इस तरह से ले लेता हूँ इसको, ठीक है। ये आ गया मेरे पास। अब मुझे क्या करना, जहाँ पे इसने बेस लाइन को कट लग, कट, कट, कट किया है इसने आर्क ने, ठीक है, मैं इसको थोड़ा और ले लेता हूँ जिससे वन ट्वेंटी आ सके। इधर से मैं पहली आर्क लगा देता हूँ सिक्सटी डिग्री की, ठीक है, कितने की, सिक्सटी की। और सिक्सटी से मैं दूसरी आर्क लगा देता हूँ कितने की, नाइन्टी डिग्री की, उसकी वन ट्वेंटी डिग्री की। अब सिक्सटी और वन ट्वेंटी का जो बाइसेक्ट है वो होगा नाइन्टी, तो मैं ऊपर की तरफ लगा देता हूँ सिक्सटी से और एक आर्क लगा देता हूँ वन ट्वेंटी से ऊपर की तरफ। तो जहाँ पे ये इंटरसेक्ट करते हैं उधर से मैं एक लाइन पास कर देता हूँ, ठीक है। तो यहाँ से मैं लाइन पास करा देता हूँ ये वाली इधर, तो ये जो होगा हमारे पास नाइन्टी डिग्री का एंगल होगा, ठीक है ना। यहाँ पे ये पूरा इसको मैं ले लेता हूँ एक्स, ये नाइन्टी डिग्री का एंगल आ गया मेरा। अब मुझे क्या करना है, जो ये ए डी है ये लेनी है फोर सेंटीमीटर की, तो ए से ऊपर की तरफ है, तो रफ स्केच में देखते हैं ना हम, तो ए से ऊपर की तरफ आ रही है फोर सेंटीमीटर। तो मैं क्या करूँगा, यहाँ से ना कंपास को फिक्स करूँगा फोर सेंटीमीटर, ठीक है। तो मैंने ये फिक्स कर लिया इधर। तो अब मैं ए से एक आर्क लगा देता हूँ इधर, तो ए डी आ जाएगी मेरे पास कितनी, फोर सेंटीमीटर। तो यहाँ पे मैं लिख लेता हूँ फोर सेंटीमीटर, ये आ गया डी। अब मुझे क्या करना है, बी से एक आर्क लगानी है, कितने सेंटीमीटर की, फोर सेंटीमीटर की ही। अब मैं बी से ऊपर की तरफ आर्क लगाऊंगा क्योंकि यहाँ से मुझे ऊपर की तरफ जाना है सी की तरफ। तो बी से फोर सेंटीमीटर आर्क ही क्यों, क्योंकि जो रेक्टेंगल की अपोजिट साइड होती है ना वो होती है इक्वल। तो ए डी के अपोजिट में इधर बी से एक क्या आएगी, लाइन सेगमेंट आएगा कुछ, ठीक है ना, जो फोर सेंटीमीटर का ही होगा। तो यहाँ पे ये फोर सेंटीमीटर पे पहले से फिक्स है, ठीक है। तो मैं इधर एक आर्क लगा देता हूँ इधर। अब मुझे क्या करना है, डी से एक आर्क लगानी है प्रीवियस आर्क को कट करते हुए पॉइंट सी पर। अब ये होगी कितने की, ये होगी सिक्स सेंटीमीटर की, क्योंकि जितना ए बी है उतना ही इसकी अपोजिट लाइन डी सी होगी, ठीक है। तो ये मैं सिक्स सेंटीमीटर पे इसको फिक्स कर लेता हूँ कंपास को इस तरह से, तो इस सिक्स सेंटीमीटर आ जाएगी, है ना। तो ये इस आर्क को प्रीवियस को कट करेगी किस पॉइंट पे, यहाँ पे मेरे पास सी है ना, बी से सी की तरफ और डी से सी की तरफ, तो मैं इसको सी राइट कर देता हूँ। अब मैं क्या करता हूँ, बी को सी से ज्वाइन कर लेता हूँ, ठीक है। मैं ज्वाइन कर देता हूँ बी को सी से और सी को डी से, ठीक है, ये ठीक है भाई। तो इस तरह से जो हमारा रेक्टेंगल है वो कंस्ट्रक्ट हो जाता है। तो इसकी जो वो है ना स्टेप्स ऑफ construction, वो मैंने पहले से राइट कर लिए हैं, तो ये इस तरह से होंगी। देखो सबसे पहले हमने क्या किया, draw A B it equal to six centimetre. उसके बाद हमने क्या किया, यहाँ पे मैंने सिक्स सेंटीमीटर खींचा था ना, उसके बाद हमने क्या किया, ड्रॉ बी ए एक्स। तो बी ए एक्स हमने 90 डिग्री एक एंगल कंस्ट्रक्ट किया इस पे, and cut off A D बराबर 4 सेंटीमीटर, और ए डी को हमने कट किया 4 सेंटीमीटर पे, किससे, ए एक्स से, ठीक है ना। ए एक्स वाली लाइन को हमने ए डी पे कट किया कितना, 4 सेंटीमीटर। उसके बाद हमने क्या किया, from B draw an arc of radius 4 centimetre. B से एक 4 सेंटीमीटर रेडियस की आर्क लगाई जो कि इसके अपोजिट थी और रेक्टेंगल की अपोजिट साइड होती है इक्वल, ठीक है। फिर हमने डी से एक आर्क लगाई 6 सेंटीमीटर रेडियस की, प्रीवियस आर्क को कट करते हुए पॉइंट सी पर। फिर हमने बी को सी से, ठीक है ना, यहाँ पे क्या लिखा है, now join B C and C D, B को सी से और सी को डी से ज्वाइन करा दिया। इस प्रकार हमारा जो ए बी सी डी रेक्टेंगल है वो कंस्ट्रक्ट हो जाता है। नेक्स्ट है इसके पार्ट नंबर 2 का question नंबर 1। तो यहाँ पे हमें ए बी सी डी एक स्क्वायर कंस्ट्रक्ट करना है 4.5 सेंटीमीटर साइड का। तो जब भी हमारे पास इस तरह के क्वेश्चंस आते हैं तो हम सबसे पहले उसका एक रफ स्केच ड्रॉ करते हैं। तो यहाँ पे मैंने A B C D square का एक रफ स्केच ड्रॉ कर लिया है। तो इधर मैंने ए बी को ले लिया 4.5 सेंटीमीटर। वैसे हर एक साइड जो है इसकी कितने की होगी, 4.5, 4.5 सेंटीमीटर की होगी, क्योंकि स्क्वायर की जो सभी साइड्स हैं वो क्या होती हैं, इक्वल होती हैं। मैंने ए पे यहाँ पे 90 डिग्री का एंगल ले लिया है। वैसे हर एक एंगल 90 डिग्री का होगा, बट मुझे जो कंस्ट्रक्ट करना है ना वो लिया है मैंने, ठीक है। तो यहाँ पे मैं इसको कंस्ट्रक्ट करूंगा ए को, ठीक है। तो आप देखिए इसके अकॉर्डिंग क्या कर लेते हैं, यहाँ पे इस रफ स्केच के अकॉर्डिंग जो ये स्क्वायर है ए बी सी डी इसको कंस्ट्रक्ट कर लेते हैं। तो यहाँ पे ए बी को मैं बेस लाइन लेके चलता हूँ, तो ए बी को मैं यहाँ पे ड्रॉ कर लेता हूँ कितना, 4.5 सेंटीमीटर। तो मैं यहाँ पे ड्रॉ कर लूँगा इसको ए बी को, ठीक है। तो ये 4.5 सेंटीमीटर ले लूँगा मैं यहाँ पे, तो ये 4 एंड यहाँ पे ये 4.5 हो जाएगा, ठीक है भाई। तो इसके अकॉर्डिंग ले लेता हूँ मैं, तो ये है ए बी एंड ये 4.5 सेंटीमीटर। तो मुझे क्या करना था, ए पे 90 डिग्री का एंगल बनाना था, तो यहाँ पे मैं कंस्ट्रक्ट कर लेता हूँ इसको, ठीक है, ए पे रख के। तो ये इस तरह से हो जाएगा। यहाँ पे मैं ये आर्क ड्रॉ कर लूँगा एक इस तरह से, जो इसकी बेस लाइन को कट करे। तो जहाँ पे इसने बेस लाइन को कट किया है यहाँ पे, उधर से मैं 60 डिग्री की आर्क लगा देता हूँ। तो पहली आर्क जो लगती है यहाँ से सेम ओपनिंग से, ठीक है ना, जितने मैंने ये आर्क ली थी उतने ही ओपनिंग से मैंने फर्स्ट आर्क लगा दी थी, लगा दी है यहाँ पे। तो ये है 60 डिग्री की। तो इसके बाद 60 से मैं दूसरी आर्क लगाऊंगा, ये होगी सेम ओपनिंग रख के 120 डिग्री की। अभी मुझे क्या करना है, 60 और 120 का बाइसेक्ट करना है जो 90 डिग्री का एंगल बनाएगा। तो ये 60 से हो गई और यहाँ से मैं रख लेता हूँ किससे, 120 से, और ये 120 की हो गई, ठीक है। तो अभी मैं क्या करता हूँ, यहाँ से एक लाइन पास कर देता हूँ, ठीक है। तो ये लाइन पास हो जाएगी यहाँ से, ठीक है भाई। और इधर मैं इसको ऐसे पूरा लिख देता हूँ और यहाँ पर राइट कर देता हूँ एक्स। अभी क्या करना है, जो ये है ना ए, इधर से मैं क्या करूंगा, एक 4.5 सेंटीमीटर रेडियस के आर्क लगाऊंगा इस पे ए एक्स पे, ठीक है, जो कट करेगी कहाँ पे, डी पे। अब ये क्यों किया, क्योंकि इसकी जो सभी लाइन, लाइन, लाइन सेगमेंट होंगे, मतलब हर एक साइड जो होगी वो 4.5 सेंटीमीटर की होगी, ठीक है। तो इसलिए मैं क्या कर लेता हूँ, कंपास पे 4.5 सेंटीमीटर फिक्स कर लेता हूँ। तो ये यहाँ से मैंने 4.5 सेंटीमीटर फिक्स किया, ठीक है, तो इधर से आ जाएगा ये 4.5 सेंटीमीटर, ये आ गया 4.5 सेंटीमीटर। मैं इधर से दिखा देता हूँ आपको, यहाँ से आया था, ठीक है। इसने ए एक्स को कट किया किस पे, डी पॉइंट पे, ठीक है। तो ए डी मेरे पास कितना आ गया, 4.5 सेंटीमीटर आ गया। उसके बाद मुझे क्या करना है, यहाँ से बी से एक आर्क लगानी है, कितने की, 4.5 सेंटीमीटर की ही। देखो मेरे पास ये आ गया, बी आ गया, डी आ गया, तो यहाँ पे कहीं बी से ऊपर सी होगा, ठीक है। तो ये भी तो 4.5 सेंटीमीटर का होगा, क्योंकि जितनी ये 4.5 इसकी एक साइड है उतनी ही सारी साइड होंगी। तो यहाँ से भी मैं 4.5 सेंटीमीटर रेडियस की एक क्या लगा देता हूँ, आर्क लगा देता हूँ, ठीक है, इधर यहाँ पे, ठीक है। उसके बाद क्या करता हूँ, यहाँ से डी से एक आर्क लगा देता हूँ सेम ओपनिंग की, ये भी 4.5 सेंटीमीटर की। अभी मैं इनको ज्वाइन करा देता हूँ, किसको, इसने प्रीवियस आर्क को किस पे कट किया, सी पे कट किया, ठीक है। तो मैं बी को सी से ज्वाइन करा देता हूँ, ठीक है, और सी को डी से ज्वाइन करा देता हूँ, ये इस तरह से। तो ये मेरे पास जो स्क्वायर है ए बी सी डी, ये कंस्ट्रक्ट हो जाता है, ठीक है। तो इसकी मैंने यहाँ पे construction लिख रखी है, तो वो construction मैंने पहले construction मैंने पहले लिख ली है, तो वो मैं यहाँ पे शो कर देता हूँ आपको। तो ये आ जाएगा draw A B it equal to four point five centimetre. सबसे पहले हमने क्या ड्रॉ किया, ए बी ड्रॉ किया 4.5 सेंटीमीटर। इसके बाद draw angle B A X ninety degree, जो बी ए एक्स है मैंने वो 90 डिग्री बनाया यहाँ पे बी ए एक्स। उसके बाद कट ऑफ किया ए डी को कितने पे, 4.5 सेंटीमीटर पे ए एक्स से। उसके बाद क्या किया, from B draw an arc of radius 4.5 centimetre. B से हमने क्या लगाई, एक आर्क लगाई 4.5 सेंटीमीटर रेडियस की, ठीक है। ये तो हमने कट कर ही दिया था, फिर हमने बी से लगाई। उसके बाद हमने क्या किया, from D draw an arc of radius 4.5 centimetre intersecting previous arc at C, है ना। डी से एक आर्क लगाई 4.5 सेंटीमीटर की, प्रीवियस आर्क कौन सी जो बी से लगी थी उसको कट करते हुए किस पे, पॉइंट सी पे, ठीक है, at C. Now join B C and D C, तो इसके बाद हमने बी सी और डी सी को ज्वाइन करा दिया। Hence A B C D is our required square. Next इसके पार्ट नंबर 2 का question नंबर 4। तो यहाँ पे हमें ए बी सी डी एक स्क्वायर कंस्ट्रक्ट करना है जिसके वन डायगोनल की लेंथ दी गई है हमें 7 सेंटीमीटर। तो जब भी हमारे पास इस तरह के क्वेश्चंस आते हैं तो हम सबसे पहले उसका एक रफ स्केच ड्रॉ करते हैं। तो यहाँ पे मैंने स्क्वायर ए बी सी डी का एक रफ स्केच ड्रॉ कर लिया है एंड जो डायगोनल है हमारे पास वो है 7 सेंटीमीटर। तो मैं उसको राइट कर लेता हूँ यहाँ पे। तो देखिए जो स्क्वायर के दोनों डायगोनल होते हैं ना वो होते हैं सेम लेंथ के, तो इसलिए मैं यहाँ पे कोई सा भी एक डायगोनल ले लेता हूँ। तो मैं इसको ले लेता हूँ B D it equal to seven centimetre. आप यहाँ पे ए सी भी राइट कर सकते हो, ठीक है। अब हम रफ स्केच का यूज करके क्या करेंगे, कंस्ट्रक्ट करेंगे स्क्वायर ए बी सी डी। तो इसके लिए मैं क्या करूंगा, यहाँ पे जो ये बी डी है ना 7 सेंटीमीटर, इसको as a base line use करूंगा मैं। तो यहाँ पे मैं सबसे पहले बी डी क्या कर लेता हूँ, ड्रॉ कर लेता हूँ। तो बी डी कितना है यहाँ पे 7 सेंटीमीटर है, ठीक है। मैं ले लेता हूँ बी डी, तो ये आ जाएगा मेरे पास सेवन सेंटीमीटर। राइट कर देता हूँ मैं बी डी को। सेवन सेंटीमीटर मैं बाद में राइट कर लूँगा क्योंकि मुझे इसका परपेंडिकुलर बाइसेक्टर लेना होगा ना, तो उसके बाद मैं ड्रॉ करूँगा। मैं यहाँ पे राइट करूँगा सेवन सेंटीमीटर, ठीक है। अब यहाँ पे परपेंडिकुलर बाइसेक्टर ही क्यों, क्योंकि ये देखो डायगोनल है, बी डी क्या है, डायगोनल है, और जो डायगोनल होते हैं ना स्क्वायर के, वो क्या करते हैं, एक दूसरे को बाइसेक्ट करते हैं, परपेंडिकुलर बाइसेक्टर होते हैं एक दूसरे के, ठीक है। तो परपेंडिकुलर बाइसेक्टर होते हैं, तो इसलिए मैं यहाँ पे डी से क्या करूँगा, आधे से ज़्यादा कंपास को ओपन करूंगा और एक ऊपर की तरफ आर्क लगाऊंगा और एक नीचे की तरफ। सेम हम बी से भी करेंगे, ठीक है। तो मैं यहाँ पे कर ही लेता हूँ ये। तो डी से क्या करते हैं, एक आर्क लगाते हैं, ठीक है ना। आधे से ज़्यादा ओपन करूंगा मैं इसको, देखो यहाँ पे आधे से ज़्यादा हो गया ये। तो आधे से ज़्यादा ओपन करने के बाद एक ऊपर की तरफ आर्क लगाएंगे, ठीक है, और एक नीचे की तरफ आर्क लगाएंगे डी से। सेम ओपनिंग से जितनी थी बी से करेंगे, तो बी से एक ऊपर की तरफ आर्क लगाएंगे और एक नीचे की तरफ लगाएंगे, ठीक है। अब क्या करेंगे, इसको हम मीट, यहाँ पे एक लाइन पास करा देते हैं इससे, जहां जहां पे ये पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन है इन दोनों आर्क्स का, ठीक है ना। यहाँ से एक लाइन पास करा देते हैं, तो ये लाइन पास हो गई इससे। इसको मैं ले लेता हूँ क्या, एक्स और वाई ले लेता हूँ, इसको मैं एक्स ले लेता हूँ और इसको यहाँ पे वाई ले लेता हूँ। इसके बाद जो ये है ना, एक्स वाई परपेंडिकुलर बाइसेक्टर हो गया बी डी का, और ये यहाँ पे इंटरसेक्ट करता है इसको किस पे, मान लो ओ पॉइंट पे करता है, ठीक है, किस पे करता है, ओ पॉइंट पे करता है। अब ये यहाँ से कितना रह गया, जब ये परपेंडिकुलर बाइसेक्टर है तो ये 3.5 सेंटीमीटर का रह गया, ठीक है, क्योंकि 7 सेंटीमीटर था ना टोटल, और ये 3.5 सेंटीमीटर का रह गया। जब ये इतना है तो यहाँ से भी इतना ही होगा, इधर से ये वाला, ठीक है, मतलब ये वाला नहीं, ये यहाँ से ओ से यहाँ पे कहीं 3.5 सेंटीमीटर का होगा। तो मैं क्या कर लेता हूँ, ओ से एक 3.5 सेंटीमीटर रेडियस की आर्क लगा देता हूँ। उससे पहले मैं क्या करूँगा, इसको फिक्स कर लूँगा कंपास को 3.5 सेंटीमीटर। तो ये मैंने 3.5 सेंटीमीटर पे फिक्स कर लिया इसको, ठीक है। तो ये कहाँ पे जाएगा, 3.5 सेंटीमीटर यहाँ पे इंटरसेक्ट करता है इसको, ठीक है। और ये पॉइंट क्या होगा, देखो जब मैं बी डी को देखता हूँ तो ये पॉइंट ऊपर की तरफ होगा क्या, सी, तो ये है सी। उसी तरह से मैं क्या लगा लूंगा, नीचे की तरफ लगा लूंगा, है ना, क्योंकि ये ओ से बी क्या होगा 3.5 और ये भी 3.5 होगा, तो यहां से भी 3.5 होगा और इधर से भी 3.5 ही होगा, ठीक है। तो इधर से मैंने यहां पे लगा लिया, ठीक है। और बी डी से नीचे की तरफ क्या है हमारा, ए है, तो ये पॉइंट ए है। अब मैं क्या करूंगा, इनको मीट करा दूंगा यहाँ पे, ठीक है ना, बी को सी से मीट करा दूंगा, ज्वाइन करा दूंगा, ठीक है, बी को सी से और सी को डी से, इस तरह से, ठीक है भाई, सी को डी से और सेम ए को बी से और ए को डी से, ठीक है, तो इस तरह से जो हमारा ये स्क्वायर है A B C D construct हो जाएगा, जिसमें वन डायगोनल की जो लेंथ है हमें सेवन सेंटीमीटर दी गई है। तो ये हमारा थ्री पॉइंट फाइव सेंटीमीटर और ये भी थ्री पॉइंट फाइव सेंटीमीटर। अब चाहो तो यहाँ पे ये राइट कर सकते हो कि जो बी डी है, ठीक है ना, बी डी कितना है आपका, ये है सेवन सेंटीमीटर, ठीक है भाई। तो जो ओ बी है वो कितना हो जाएगा, ओ बी हो जाएगा कितना, इसका बी डी का हाफ हो जाएगा, ठीक है। तो सेवन का हाफ कितना बनेगा, ये थ्री पॉइंट फाइव सेंटीमीटर बनेगा। और मैं यहाँ पे ये चीज़ भी राइट कर सकता हूँ कि जो बी डी है वो किसके इक्वल है, वो हो जाएगा ए सी के इक्वल, ठीक है, क्योंकि जो डायगोनल है इसके सेम लेंथ के होते हैं। तो मैं यहाँ पे इसकी construction राइट कर लेता हूँ, जो कि मैंने पहले से राइट कर सक-, कर रखी है, तो मैं वो बता देता हूँ आपको किस तरह से construction होगी इसकी। तो ये स्टेप्स ऑफ construction है इसके। तो draw B D equal to seven centimetre. सबसे पहले हमने बी डी क्या किया, एक सेवन सेंटीमीटर का लाइन सेगमेंट ड्रॉ किया, ठीक है। फिर हमने क्या किया, draw X Y perpendicular bisector of B D at O. तो हमने एक्स वाई परपेंडिकुलर बाइसेक्टर खींचा हमने किसका, बी डी का, जो इंटरसेक्ट करता है बी डी को किस पे, ओ पे। उसके बाद हमने क्या किया, cut off O A three point five centimetre, ठीक है ना, ओ ए को कट किया थ्री पॉइंट फाइव पे, फिर हमने ओ सी को कट किया किस पे, थ्री पॉइंट फाइव पे। फिर हमने ज्वाइन करा दिया किसको, ए बी को, ठीक है ना। तो यहाँ पे ए बी है, इसको ज्वाइन कराया, फिर हमने ए डी को ज्वाइन कराया, A B and A D and B C और सी डी, फिर हमने बी सी और सी डी को ज्वाइन कराया। तो इस तरह से हमारा ए बी सी डी जो रिक्वायर्ड स्क्वायर है वो construct हो जाता है। नेक्स्ट है इसके पार्ट नंबर थ्री का question नंबर वन। तो यहाँ पे हमें ए बी सी डी एक पैरेललोग्राम construct करना है इन गिवन मेजरमेंट्स का यूज करके। तो जब भी हमारे पास इस तरह के क्वेश्चंस आते हैं तो हम सबसे पहले उसका एक रफ स्केच ड्रॉ करते हैं। तो यहाँ पे A B C D parallelogram का एक रफ स्केच मैंने ड्रॉ कर लिया है। अभी हमें क्या करना है, जो डायमेंशंस दी गई हैं इनको हमें फिल कर लेना है। तो यहाँ पे ए बी हमें दिया गया है सिक्स पॉइंट फाइव सेंटीमीटर, ठीक है। उसके बाद बी सी दिया गया है हमें five point two centimetre and angle B हमें दिया गया है फोर्टी फाइव डिग्री, ठीक है। तो इस रफ स्केच का यूज करके हम यहाँ पे parallelogram A B C D construct करेंगे। तो इसके लिए हम क्या करते हैं, सबसे पहले जो ये बेस लाइन है ए बी, इसको ड्रॉ कर लेते हैं सिक्स पॉइंट फाइव सेंटीमीटर, ठीक है। तो मैं यहाँ पे ले लेता हूँ ए बी सिक्स पॉइंट फाइव centimetre, तो ये आ जाएगा मेरे पास ए बी, ठीक है, सिक्स पॉइंट फाइव। मैं इधर ले लेता हूँ थोड़ा, सिक्स पॉइंट फाइव, तो यहाँ पे सिक्स एंड ये पॉइंट फाइव, तो ए बी ले लिया मैंने सिक्स पॉइंट फाइव सेंटीमीटर। अब मुझे क्या करना है, यहाँ पे जो बी दिया गया है तो ये फोर्टी फाइव डिग्री का एंगल दिया गया है, ये construct कर लेता हूँ मैं, ठीक है। तो ये हम कैसे करेंगे, मैं ये डी का यूज करके कर लेता हूँ। तो फोर्टी फाइव डिग्री का एंगल, तो ये आ जाएगा यहाँ पे इस तरह से। फोर्टी फाइव डिग्री का एंगल यहाँ पे कहाँ बन रहा है, ये बन रहा है फोर्टी और फिफ्टी के बीच में, ये फोर्टी फाइव, ठीक है। तो अभी क्या करना है, इसको एक लाइन खींच देते हैं हम यहाँ पे, इस तरह से, ये इसको ले लेता हूँ मैं एक्स, ठीक है। तो ये हमारे पास कितना आ गया, 45 डिग्री का एंगल आ गया। अब हमें क्या करना है, जो बी है ना उससे एक आर्क लेनी है, ठीक है ना, इधर की तरफ ऊपर की तरफ। तो ये कितने सेंटीमीटर की लेनी है, ये लेनी है 5.2 सेंटीमीटर की। तो मैं क्या करता हूँ, यहाँ पे कंपास को फिक्स करता हूँ 5.2 सेंटीमीटर। तो ये मैं फिक्स कर लेता हूँ इसको, यहाँ पे 5.2 इस तरह से फिक्स कर लिया मैंने इसको। तो यहाँ पे सी बी पे मैं रखूँगा इसको और एक आर्क लगा दूंगा। तो ये बी एक्स को किस पे कट करता है, ये करता है पॉइंट सी पर, ठीक है, और ये है 5.2 सेंटीमीटर। अब मुझे क्या करना है, यहाँ से ए से एक आर्क लगानी है ऊपर की तरफ, ठीक है ना, डी पर, मतलब यहाँ पे कोई पॉइंट डी होगा उस तक जानी है ये। तो ए से मैं आर्क लगा देता हूँ कितने सेंटीमीटर की, ये भी 5.2 सेंटीमीटर की लगाऊंगा। क्यों? क्योंकि जो पैरेललोग्राम होता है ना तो उसकी अपोजिट साइड होती है इक्वल। देखो बी सी यहाँ पे 5.2 है तो इसके अपोजिट में ये साइड आएगी ए से ऊपर की तरफ ए डी, तो ये भी 5.2 सेंटीमीटर की होगी। तो सेम ओपनिंग से मैं क्या कर देता हूँ, देखो 5.2 ये, तो मैं यहाँ से एक आर्क लगा देता हूँ ऊपर की तरफ, ठीक है। तो ये इस तरह से आएगी यहाँ पे, क्लियर। तो ये 5.2 सेंटीमीटर की होगी। अब मुझे क्या करना है, सी से वापस से एक आर्क लगानी है 6.5 सेंटीमीटर की, क्योंकि देखो यहाँ पे जितना ए बी होगा उतना ही सी डी होगा, क्योंकि यहाँ से सी से ना ये इस पे कट करेगी, ठीक है। तो मैं यहाँ से 6.5 सेंटीमीटर की आर्क लगा देता हूँ। तो 6.5 सेंटीमीटर मैं क्या करता हूँ, इस पे कंपास पे फिक्स कर लेता हूँ। तो ये आ गई मेरी 6.5, तो मैं इधर ले लेता हूँ, ठीक है। तो ये थोड़ा ना इसमें आ गया है रफ स्केच में, तो कोई नहीं, बना लेते हैं फिर भी हम इसको, और इधर से इसको पूरा कर देता हूँ मैं यहाँ से, तो इधर मीट कर दिए ये, ठीक है। तो यहाँ पे कहाँ पे ज्वाइन कर किया इसने, इन दोनों आर्क्स ने यहाँ पे ज्वाइन किया था पॉइंट डी पे, ठीक है ना, ये डी था। और अभी हम मीट करा देते हैं किसको, सी और डी को, ठीक है, इस तरह से। तो जो हमारा पैरेललोग्राम है ए बी सी डी वो अब कंस्ट्रक्ट हो चुका है। तो अभी इसके जो स्टेप्स ऑफ construction है वो देख लेते हैं, वो मैंने पहले से राइट कर लिया। तो सबसे पहले हमने क्या किया, हमने ड्रॉ किया ए बी को 6.5 सेंटीमीटर। उसके बाद हमने क्या किया, draw angle A B X 45 degree, ठीक है ना। एंगल ए बी एक्स कितना किया, ड्रॉ किया 45 degree and cut off B C. उसके बाद हमने बी सी को कट किया कितने पे, 5.2 सेंटीमीटर पे फ्रॉम बी एक्स। उसके बाद हमने क्या किया था, ए से आर्क लगाई 5.2 सेंटीमीटर रेडियस की, from A draw an arc of radius 5.2 centimetre. फिर उसके बाद हमने क्या किया, सी से 6.5 सेंटीमीटर रेडियस की आर्क लगाई, क्योंकि इसके अपोजिट सेम लेंथ का होगा, इसलिए from C draw an arc of radius 6.5 centimetre जो प्रीवियस आर्क को कट करती है पॉइंट डी पर, ठीक है। Now join A D and C D, उसके बाद हमने ए डी और सी डी को ज्वाइन करा दिया। ये डी है यहाँ पे ना, ये सी का आ रहा है, ये रफ स्केच का है, तो इसको नेगलेक्ट करेंगे हम रफ स्केच को, और यहाँ पे ए डी और सी डी को मानेंगे। तो इस तरह से हमारा जो पैरेललोग्राम ए बी सी डी है वो कंस्ट्रक्ट हो जाता है। नेक्स्ट है इसके पार्ट नंबर थ्री का question नंबर सिक्स। तो यहाँ पे हमें पी क्यू आर एस एक पैरेललोग्राम कंस्ट्रक्ट करना है इन गिवन मेजरमेंट्स का यूज करके। तो जब भी इस तरह के क्वेश्चंस आते हैं तो हम सबसे पहले एक रफ स्केच ड्रॉ करते हैं। तो यहाँ पे मैंने पी क्यू आर एस एक रफ स्केच ड्रॉ किया है पैरेललोग्राम का।
तो यहाँ पे अब हम क्या करते हैं, जो ये गिवन मेजरमेंट्स हैं इनको फिल कर लेते हैं इसमें। तो देखिए पी क्यू कितना दिया गया है, ये दिया गया है 8.2 सेंटीमीटर। उसके बाद जो पी आर है, तो पी आर यहाँ पे ना एक डायगोनल दिया गया है, ये तो ये है 9.5 सेंटीमीटर। इसके बाद क्यू एस है, तो ये भी एक डायगोनल है, ये यहाँ पे है 10.8 सेंटीमीटर। ठीक है, तो यहाँ पे जो ये डायगोनल मीट कर रहे हैं ना, इसको मैं मान लेता हूँ कि ये पॉइंट है ओ। ठीक है, क्या है ये, ओ है। अब जब हमारे पास इस तरह आ जाए, एक डायमेंशन आ जाए, मतलब एक साइड आ जाए पैरेललोग्राम की और दो यहाँ पे डायगोनल आ जाए, तो इस तरह के क्वेश्चंस को हम कैसे करते हैं। तो देखो मैं इसको बना लूंगा पहले तो, है ना, फिर मैं क्या बनाऊंगा, ना तो मेरे पास एंगल है ना ये साइड दी हुई है, तो मैं क्या करूंगा यहाँ पे पहले ट्राइंगल फॉर्म करूंगा एक पी ओ क्यू, इस तरह से मैं ट्राइंगल फॉर्म करूंगा यहाँ पे, ठीक है ना, ये पी, ये क्यू और ये ओ, ऐसे फॉर्म करूंगा। अब यहाँ पे जब मैं ट्राइंगल फॉर्म करूंगा तो ये साइड कितनी हो जाएगी और ये साइड कितनी हो जाएगी, तो आपको पता होगा कि जो डायगोनल होते हैं इसके, किसके, पैरेललोग्राम के, वो एक दूसरे को बाइसेक्ट करते हैं। मतलब यहाँ पे आपको जो ये दिया गया है, देखो मैं इधर लिख लेता हूँ, ये पी आर दिया गया है, ठीक है, तो मैं पी ओ निकालूंगा तो क्या हो जाएगा, पी आर का हाफ हो जाएगा पी ओ, किसका हो जाएगा, पी आर का। और पी आर कितना है यहाँ पे, 9.5 है, तो 9.5 का हाफ कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा टू फोर जा एट एंड ये हो जाएगा कितना, जब मैं इसको करूंगा ना 9.5 को हाफ करूंगा तो दो चौका अट्ठा, दो सत्ता चौदह, two four point seven five something हो जाएगा ये। तो ये four point five, four point seven five centimetre आ जाएगा हमारे पास पी ओ। उसी तरह से मैं क्यू ओ लूंगा, तो क्यू ओ किसका हाफ है, क्यू ओ हाफ है एस ओ की, एस क्यू का, ठीक है ना। तो मैं यहाँ पे लिख देता हूँ क्यू ओ किसका हाफ है, एस क्यू का हाफ है। और एस क्यू कितना है हमारे पास, एस क्यू है 10.8, तो 10.8 का मैं हाफ कर देता हूँ यहाँ पे, तो यह जाएगा दो पंजे दस, दो चौका आठ, फाइव पॉइंट फोर सेंटीमीटर, ठीक है। तो मतलब जो मेरे पास पी ओ है वो कितना होगा, वो होगा 4.75, ठीक है। और क्यू ओ कितना होगा, क्यू ओ होगा 5.4 सेंटीमीटर, ठीक है भाई। अब क्या करना है मुझे यहाँ पे, इसको कंस्ट्रक्ट करना है पहले पी क्यू को। तो पी क्यू कितना, 8.8 सेंटीमीटर है, तो ये मैं यहाँ पे बना लेता हूँ पी क्यू, ठीक है। पी क्यू कितना, 8.2, तो ये मैं ले लेता हूँ 8.2, ये 8 और यहाँ से ये 1 और ये 2, 8.2 हो गया। मैं लिख लेता हूँ यहाँ पे पी क्यू 8.2 सेंटीमीटर। अब मुझे क्या करना है, यहाँ से ना पी से 4.75 सेंटीमीटर रेडियस की आर्क लगानी है, तो इसमें मैं फिक्स कर लेता हूँ कंपास को 4.75। अब 4.75 कहाँ पे होगी, ये 7 और 8 के बीच में होगी, तो यहाँ 5 6 7 और ये 8, 7 और 8 के बीच में ले लेता हूँ मैं, ठीक है ना। तो यहाँ से पी से मैं एक आर्क लगा देता हूँ ऊपर की तरफ कुछ इस तरह से, ठीक है। और यहाँ से क्यू से मैं कितने के आर्क लगाऊंगा, ये लगाऊंगा four point five, five point four centimetre की, प्रीवियस आर्क को कट करते हुए पॉइंट ओ पर। तो 5.4 में क्या कर लेता हूँ, इस पर फिक्स कर लेता हूँ, तो ये 5.4 हो जाएगी। और यहाँ से क्यू से मैं एक आर्क लगा दूंगा प्रीवियस आर्क को कट करते हुए, किस पॉइंट पर, ये कट करेगी ओ पर, किस पर, ओ पर। यहाँ पे मैं पॉइंट ओ मान लेता हूँ, ठीक है। अभी मैं क्या करता हूँ, इनको ज्वाइन करा देता हूँ। किस किस को ज्वाइन करा देता हूँ, पी ओ को और क्यू ओ को, ठीक है, इन दोनों को ज्वाइन करा देता हूँ। ये तो बन गया मेरा इतना जो ये ट्राइंगल है जिसकी मैं बात कर रहा था। अभी मुझे क्या करना है, यहाँ पे जो ये पी ओ है ना, अब ये पी ओ ये आपके पास 4.75 आ गई, ठीक है, और ये 5.4 आ गई सेंटीमीटर। अभी इसको उतना ही बढ़ा देना है, क्योंकि ये तो क्या कर, क्या हो रहा है यहाँ पे, इसका बाइसेक्ट ही तो है पी ओ, किसका, पी आर का। तो जितना ये होगा पी ओ तक उतना ही ओ से आर होगा। तो इसलिए मैं क्या करूंगा, इसको प्रोड्यूस कर लूंगा। कहाँ तक प्रोड्यूस करूंगा, 4.75 को 9.5 तक। तो मैं इस पर ऐसे ले लेता हूँ 9.5, ठीक है ना, इस तरह से मैं प्रोड्यूस कर लेता हूँ इसको। तो ये 9.5 है, इसके बिल्कुल साथ साथ ये 9.5 हो जाएगा, ठीक है भाई, ये 9.5, ठीक है। उसके बाद यहाँ से क्या करूँगा मैं, इस क्यू ओ को प्रोड्यूस करूँगा कहाँ तक, 10.8 तक। तो ये मैं 10.8 तक कर लेता हूँ प्रोड्यूस। तो ये 10.8 तक कहाँ पे होगी, देखो ये हो जाएगा 5 6 7 एंड 8, ठीक है। तो ये यहाँ पे प्रोड्यूस हो जाएगी इधर तक। अब क्या करेंगे, यहाँ पे जो प्रोड्यूस किया है पी ओ को मैंने कहाँ तक प्रोड्यूस किया, आर तक, और क्यू ओ को मैंने कहाँ तक प्रोड्यूस किया, ये किया एस तक। मैं इसको देख लूंगा यहाँ पे रफ स्केच को कि क्या आएगा, क्यू से एस तक और पी से आर तक। अब मुझे क्या करना है, यहाँ पे इनको ज्वाइन करा देना है। तो पी एस को मैं ज्वाइन करा दूंगा, क्यू आर को ज्वाइन करा दूंगा मैं यहाँ पे, ठीक है, और आर और एस को ज्वाइन करा दूंगा। ये आर है और ये एस है, इनको ज्वाइन करा देता हूँ, ठीक है। तो इस तरह से हमारे पास जो ये है parallelogram P Q R S, ये कंस्ट्रक्ट हो जाएगा, ठीक है। अभी देखिए इसकी जो construction है वो किस तरह से होगी। तो ये मैंने पहले ही राइट कर ली है construction इसकी। तो यहाँ पे मैं राइट कर दूंगा सबसे पहले draw P Q is equal to eight point two centimetre. तो सबसे पहले मैंने यही किया था, यहाँ पे पी क्यू को 8.2 सेंटीमीटर ड्रॉ किया। उसके बाद क्या किया, पी से हमने एक आर्क लगाई रेडियस 4.75 सेंटीमीटर की, पी से ही तो लगाई थी हमने 4.75 सेंटीमीटर की। उसके बाद किया हमने क्यू से एक आर्क लगाई थी 5.4 सेंटीमीटर की, बिल्कुल हमने 5.4 सेंटीमीटर रेडियस की आर्क लगाई थी, intersecting previous arc at O, जो पहले वाली आर्क थी ना उसको ओ पे इंटरसेक्ट करते हुए। उसके बाद हमने क्या किया, उसके बाद हमने प्रोड्यूस किया पी ओ को पी आर तक। देखो यहाँ पे P O to R such that P R is equal to nine point five पर ऐसे किया कि ये 9.5 सेंटीमीटर है, ठीक है, मतलब जितनी यहाँ पे है 4.75 उतनी ही यहाँ पे होगी। उसी तरह से हमने प्रोड्यूस किया क्यू ओ को एस तक 10.8, 5.4 यहाँ पे है तो 5.4 ही यहाँ पे होगी।
Now join P S Q R and S R. उसके बाद इनको हमने ज्वाइन करा दिया P S Q R and S R को। तो इस तरह से हमारा जो रिक्वायर्ड पैरेललोग्राम है वो कंस्ट्रक्ट हो जाता है। नेक्स्ट है इसके पार्ट नंबर 4 का क्वेश्चन नंबर 1। तो यहाँ पे हमें ए बी सी डी एक रोम्बस कंस्ट्रक्ट करना है इन गिवन मेजरमेंट्स का यूज करके। तो जब भी हमारे पास इस तरह के क्वेश्चंस आते हैं तो हम सबसे पहले उसका एक रफ स्केच ड्रॉ करते हैं। तो यहाँ पे रोम्बस ए बी सी डी का मैंने एक रफ स्केच ड्रॉ कर लिया है इस तरह से, और इसकी जो मेजरमेंट है वो मैंने इसमें फिल कर लिया है। तो ए बी यहाँ पे 6 सेंटीमीटर है, एंगल ए 50 डिग्री है, तो यहाँ पे मैं फिल कर चुका हूँ इनको। अब मुझे क्या करना है, इस रफ स्केच का यूज करके रोम्बस कंस्ट्रक्ट करना है। तो यहाँ पे देखिए जो ए बी है ना, ये बेस लाइन है, ये 6 सेंटीमीटर की है। तो सबसे पहले मैं इसी को ड्रॉ कर लेता हूँ। तो यहाँ पे मैं ले लेता हूँ ए बी, ठीक है, 6 सेंटीमीटर। तो ये आ जाएगा मेरे पास ये, ठीक है, 6 सेंटीमीटर। तो मैंने ले लिया इसको ए बी 6 सेंटीमीटर। अब मुझे क्या करना है, यहाँ पे जो ये ए है इस पे 50 डिग्री का एंगल बना देना है। तो मैं प्रोट्रैक्टर की यूज करके 50 डिग्री का एंगल बना देता हूँ यहाँ पे ए पे, ठीक है। तो ये यहाँ पे 50 डिग्री का एंगल आ जाएगा, इधर लाइन खींच देता हूँ मैं इस पे, तो ये हो जाएगा यहाँ पे, ठीक है, ये इसकी आर्म हो गई 50 डिग्री। तो ये मैं राइट कर देता हूँ यहाँ पे 50 डिग्री। अब क्या करना है, मुझे ए पे एक आर्क लगानी है, ठीक है ना। यहाँ पे मैं इसको एक्स ले लेता हूँ, ए एक्स पे एक आर्क लगानी है 6 सेंटीमीटर रेडियस की, 6 सेंटीमीटर रेडियस की। क्यों? क्योंकि जो रोम्बस होता है ना, तो उसकी सभी साइड्स की जो लेंथ होती है वो होती है सेम, इक्वल लेंथ की होती है उसकी। मतलब ए बी जितना है तो बी सी भी उतना होगा, सी डी उतना होगा और ए डी भी इतना होगा। तो इसलिए मैं हर साइड को क्या लूँगा, 6 सेंटीमीटर लूँगा। तो इसके लिए मैं क्या करूँगा, जो कंपास है ना उस पर उसको फिक्स कर लेता हूँ 6 सेंटीमीटर रेडियस पे, ठीक है ना। तो 6 सेंटीमीटर फिक्स कर लेता हूँ इसको, और यहाँ से एक आर्क लगा देता हूँ 6 सेंटीमीटर पे ही है ना ये, देखो। तो अभी यहाँ से आर्क लगा देता हूँ एक इधर, और ये ए एक्स को कट करते हैं किस पे, डी पे। जब हम इसमें देखेंगे तो यहाँ पे इसकी आर्म पे बनेगा ये एंगल की पे डी, तो ये आ जाएगा यहाँ पे डी। अब मुझे क्या करना है, बी से भी एक आर्क लगा देनी है 6 सेंटीमीटर रेडियस की। तो ये पहले से फिक्स है 6 सेंटीमीटर पे, तो मैं बी से एक आर्क लगा देता हूँ इधर, क्योंकि ये भी 6 सेंटीमीटर की होगी, ठीक है, क्योंकि जो रोम्बस है उसकी सभी साइड इक्वल होंगी, तो ये भी 6 सेंटीमीटर होगी। और अभी मैं डी से लगा देता हूँ एक आर्क, प्रीवियस आर्क को कट करते हुए, ठीक है। जो प्रीवियस आर्क को कट करेगी किस पॉइंट पे, जब मैं देखता हूँ बी से ऊपर की तरफ और डी से इधर की तरफ, तो यहाँ मिलता है मुझे पॉइंट सी, तो ये सी पे कट करेंगे। अभी क्या करते हैं, इनको मीट करा देते हैं। किस किस को मीट करा देते हैं, यहाँ पे बी सी को मीट कराते हैं, ठीक है। तो ये बी सी और उसके बाद जो ये सी डी है इसको मीट करा देते हैं, ठीक है। सी डी को मीट करा दिया मैंने यहाँ पे।
तो इस तरह से जो हमारा रोम्बस ए बी सी डी है वो कंस्ट्रक्ट हो जाता है, जिसमें हमें एक साइड दी हो और एक एंगल दिया गया हो। ठीक है, अब देखिए जो इसकी construction है वो मैंने यहाँ पे पहले से ही राइट कर दी है, तो आप स्टेप्स ऑफ construction किस तरह से राइट करोगे। तो सबसे पहले हमने क्या किया, यहाँ पे ए बी ड्रॉ किया हमने सिक्स सेंटीमीटर। उसके बाद ए पे हमने फिफ्टी डिग्री का एंगल बनाया, ड्रॉ बी ए एक्स, ये ना B A X it is equal to fifty degree and cut off A D six centimetre. मैं यहाँ पे राइट कर देता हूँ, ठीक है ना, सिक्स सेंटीमीटर। उसके बाद किया from B draw an arc, B से हमने सिक्स सेंटीमीटर रेडियस की आर्क की एक आर्क लगाई, क्योंकि जितनी ये है उतनी ही ये भी होगी। उसके बाद हमने क्या किया, from D draw an arc of radius six centimetre intersecting previous arc at C. D से हमने पहले वाली आर्क जो हमने बी से लगाई थी उसको कट करते हुए सिक्स सेंटीमीटर रेडियस की एक आर्क लगाई जो इंटरसेक्ट करती है किस पे, सी पे। उसके बाद हमने क्या किया, ज्वाइन करा दिया किसको, एक तो बी सी को और एक डी सी को। ये तो लिखा है मैंने यहाँ पे join D C and B C. उसके बाद जो हमारा रिक्वायर्ड रोम्बस है वो कंस्ट्रक्ट हो जाता है। नेक्स्ट है इसके पार्ट नंबर फोर का question नंबर फाइव। तो यहाँ पे हमें ए बी सी डी एक रोम्बस कंस्ट्रक्ट करना है इन गिवन मेजरमेंट्स का यूज करके। तो जब भी हमारे पास इस तरह के क्वेश्चंस आते हैं तो हम सबसे पहले उसका एक रफ स्केच ड्रॉ करते हैं। तो यहाँ पे मैंने A B C D rhombus का जो रफ स्केच है वो ड्रॉ कर लिया है। अब मुझे क्या करना है, यहाँ पे जो ये डायमेंशंस हैं इनको इसमें फिल करना है। तो ए बी यहाँ पे दिया गया है six point eight centimetre and A C यहाँ पे दिया गया है एट सेंटीमीटर। तो ए सी यहाँ पे डायगोनल है, ठीक है, ये कितना दिया गया है, एट सेंटीमीटर दिया गया है। तो अब इस रफ स्केच का यूज करके हम क्या करेंगे, यहाँ पे ये रोम्बस कंस्ट्रक्ट करेंगे। तो उसके लिए मैं क्या करूंगा, सबसे पहले जो ये बेस लाइन है ना ए बी, इसको मैं ड्रॉ कर लेता हूँ सिक्स पॉइंट एट सेंटीमीटर। तो मैं यहाँ पे ले लेता हूँ, ठीक है, सिक्स पॉइंट एट सेंटीमीटर, ठीक है भाई। तो ये आ जाएगा मेरे पास सिक्स पॉइंट एट, ये ले लूँगा मैं फाइव सिक्स सेवन और ये एट, ठीक है। तो मैं राइट कर देता हूँ A B six point eight centimetre, ठीक है। अब मुझे क्या करना है, ए से एक आर्क लगानी है। जब मैं इसमें देखूंगा ना रफ स्केच में तो मुझे कुछ और मिलता नहीं है, तो मैं पहले ले लेता हूँ ए को। तो ए से क्या मिलता है मुझे कि यहाँ पे एट सेंटीमीटर है ए से ऊपर की तरफ, तो मैं ए से आर्क लगा देता हूँ एट सेंटीमीटर रेडियस की, ठीक है। तो मैं पहले क्या करता हूँ, कंपास को फिक्स कर लेता हूँ एट सेंटीमीटर, ठीक है। तो ये आ गया एट सेंटीमीटर। तो मैं यहाँ पे एक आर्क लगा देता हूँ इस तरह से, ठीक है भाई। उसके बाद मुझे क्या करना है, जो बी है ना उससे मैं एक आर्क लगाऊंगा। अब ये कितने सेंटीमीटर के लगाऊंगा, ये मैं सिक्स पॉइंट एट के लगाऊंगा। क्यों? क्योंकि जो रोम्बस होता है उसकी सभी साइड क्या होती है, सेम मेजरमेंट की होती हैं। अगर ए बी सिक्स पॉइंट एट है तो बाकी जो ये साइड्स हैं ये भी सेम मेजरमेंट की होंगी, तो इसीलिए मैं बी से सिक्स पॉइंट एट सेंटीमीटर रेडियस की आर्क लगाऊंगा, ठीक है। फाइव सिक्स सेवन और ये एट, तो यहाँ पे फिक्स कर लेता हूँ मैं इसको, ठीक है, सिक्स पॉइंट एट ये आ गया। तो ये कितने पे आया है, यहाँ पे ए से ये ए बी है तो ऊपर की तरफ ये आएगा सी पे, तो यहाँ पे सी पे इंटरसेक्ट करेगा इसको ये। अभी मैं क्या करा देता हूँ, इनको ज्वाइन करा देता हूँ दोनों को। तो ये मैंने ज्वाइन करा दिया यहाँ पे, ठीक है, तो ए सी और बी सी को ज्वाइन करा दिया। ठीक है भाई, अब क्या करना है, यहाँ से जो ये है ना ए, इधर से फिर वापस से क्या लेते हैं, एक आर्क लगा देते हैं। तो कितने सेंटीमीटर का आर्क लगा देते हैं, क्योंकि ए से ऊपर की तरफ क्या है आपका डी है, तो ये क्या है एक इसकी जो रोम्बस है उसकी साइड है, तो रोम्बस की साइड कितने सेंटीमीटर की होगी, 6.8 की। तो मैं यहाँ से 6.8 का ही लगा देता हूँ। तो 6.8 मेरे पास पहले से फिक्स है, ठीक है, तो इधर से लगा देता हूँ मैं यहाँ पे, ये इसमें question में ही आ गया, तो चलो कोई बात नहीं, मैं इसमें यहाँ से लगा देता हूँ। अब मुझे क्या करना है, यहाँ से सी से एक आर्क लगा देनी है, तो सी से आर्क उस प्रीवियस आर्क को कट करेगी यहाँ पे, ठीक है। तो अभी मैं आ, किस पे कट कर रही है, ये कट कर रही है डी पे, तो मैं यहाँ पे पॉइंट ले लेता हूँ डी इधर, ठीक है। अब इनको ज्वाइन करा देता हूँ, तो ये ज्वाइन हो गई यहाँ पे ए से डी और सी से डी, तो यहाँ पे सी और डी को ज्वाइन करा दूंगा। तो इस तरह से जो रोम्बस है हमारा वो कंस्ट्रक्ट हो जाएगा, ठीक है। इस पे लिख देते हैं ये कितना है 8 सेंटीमीटर और ये 6.8, ये भी 6.8 सेंटीमीटर और ये भी 6.8 सेंटीमीटर। तो इसके जो स्टेप्स ऑफ construction है वो राइट कर लेते हैं, मैंने पहले से ही राइट कर लिए। तो हमने सबसे पहले क्या किया, यहाँ पे ए बी को ड्रॉ किया 6.8 सेंटीमीटर, तो मैं यहाँ पे राइट कर लूंगा ड्रॉ ए बी 6.8 सेंटीमीटर। उसके बाद हमने क्या किया, ए से 8 सेंटीमीटर रेडियस की आर्क लगाई, from A draw an arc of radius 8 centimetre. उसके बाद क्या किया हमने, बी से 6.8 सेंटीमीटर रेडियस की आर्क लगाई, प्रीवियस आर्क को कट करते हुए पॉइंट सी पर, वही लिखा है मैंने यहाँ पे, from B draw an arc of radius 6.8 centimetre intersecting previous arc at C. उसके बाद हमने क्या किया, अगेन ए से एक आर्क लगाई 6.8 सेंटीमीटर रेडियस की, ठीक है। उसके बाद फिर हमने क्या किया है, सी से एक आर्क लगाई 6.8 सेंटीमीटर रेडियस की, प्रीवियस आर्क को कट करते हुए किस पे, डी पे। फिर हमने ज्वाइन करा दिया किसको, ए डी को और सी डी को। तो इस तरह से हमारा जो रोम्बस है वो कंस्ट्रक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट है इसके पार्ट नंबर 4 का question नंबर 10। तो यहाँ पे हमें ए बी सी डी एक रोम्बस कंस्ट्रक्ट करना है इन गिवन डायमेंशंस का यूज करके। तो जब भी हमारे पास इस तरह के क्वेश्चंस आते हैं तो हम सबसे पहले उनके लिए एक रफ स्केच ड्रॉ करते हैं। तो यहाँ पे मैंने A B C D rhombus के लिए एक रफ स्केच ड्रॉ कर लिया है और जो ये मेजरमेंट है इनको मैंने इसमें फिल कर लिया है। तो यहाँ पे ये डायगोनल्स दिए गए हैं इस रोम्बस के, ए सी और बी डी। तो जब भी हमारे पास डायगोनल आते हैं ना रोम्बस में, तो हम सबसे पहले क्या करते हैं कि उनमें से एक डायगोनल को क्या करते हैं, बेस लाइन मानते हैं, ठीक है ना। तो बेस लाइन हम क्या कर लेते हैं, यहाँ पे ड्रॉ कर लेते हैं पहले। तो देखो मैं यहाँ पे किसको ले लेता हूँ, यहाँ पे मैं ए सी को ले लेता हूँ 5.8 सेंटीमीटर, ठीक है। तो ए सी ले लूँगा मैं यहाँ पे 5.8, ठीक है भाई। तो ये हो जाएगा 5.8, ये 6 7 और 8 ए सी।
ठीक है, मैं यहाँ पे राइट कर देता हूँ 5.8। चलो मैं बाद में राइट कर दूंगा क्योंकि मुझे यहाँ पे परपेंडिकुलर बाइसेक्टर ड्रॉ करना होगा इसका। अब देखिए जो डायगोनल होते हैं ना वो एक दूसरे को क्या करते हैं, परपेंडिकुलर बाइसेक्ट करते हैं, ठीक है, बराबर बराबर भागों में बांटते हैं और 90 डिग्री का एंगल फॉर्म करते हैं। तो इसलिए मैं क्या कर लूँगा, यहाँ पे जो ए सी है ना इसको बाइसेक्ट कर लूँगा, ठीक है। अब वो किस तरह से बाइसेक्ट करते हैं हम, इनमें से यहाँ पे देखो दो पॉइंट है ए और सी, तो या तो ए से ले लीजिए पहले या सी से ले लीजिए, लेना तो दोनों से ही है हमें। सी से मैं ले लेता हूँ, आधे से ज़्यादा ओपन करता हूँ कंपास को, इसकी जो ये लेंथ है ना सिक्स फाइव कितनी है, फाइव पॉइंट एट है ये, इसके आधे से ज़्यादा, तो यहाँ पे लगभग आधे से ज़्यादा है। तो मैं क्या करता हूँ, ऊपर की तरफ एक आर्क लगाता हूँ पहले, ठीक है, और फिर एक नीचे की तरफ लगाता हूँ, और फिर सेम ओपनिंग से मैं ए से करता हूँ सेम थिंग, ठीक है, ऊपर की तरफ और नीचे की तरफ। अब मैं क्या करता हूँ, यहाँ पे एक लाइन ड्रॉ कर लेता हूँ इसके लिए, ठीक है, जिससे कि परपेंडिकुलर बाइसेक्टर मैं यहाँ पे ड्रॉ कर सकूँ। तो मैंने ये लाइन ड्रॉ कर ली यहाँ पे, इसको मैं ले लेता हूँ एक्स और इसको मैं ले लेता हूँ क्या, वाई, ठीक है। अब जब मैंने इसको परपेंडिकुलर बाइसेक्ट किया तो ये 5.8 का आधा आधा आ गया, यहाँ पे 2.9 सेंटीमीटर आ गया और ये 2.9 सेंटीमीटर आ गया। इसको मैं ले लेता हूँ ओ, ठीक है। अब जब यहाँ पे ये हाफ हाफ हो गए तो इसका मतलब क्या है कि जो ये ए सी है ना, ये हाफ हो जाएगा किसका, मतलब जो ए सी है तो यहाँ पे ना ए सी तो 5.8 आ जाएगा, तो ओ ए कितना हो जाएगा उसका आधा हो जाएगा, ठीक है ना, ए सी का। उसी तरह से जो यहाँ पे ये डायगोनल आएगा ए सी से, ये कौन सा, बी डी, तो बी डी यहाँ पे कितना है, 6.4 है। तो जब मैं यहाँ पे लूंगा डी को, ऊपर की तरफ है ना, देखो अगर मैं ए सी देखता हूँ तो यहाँ से ऊपर की तरफ डी है, तो ये भी आधा हो जाएगा, है ना, ओ से। तो ये है मेरे पास कितना, बी डी, बी डी कितना है यहाँ पे 6.4 है, 6.4 सेंटीमीटर। ऐसे होगा बी यहाँ पे और डी यहाँ पे, है ना। आप कैसे भी ले सकते हो, या तो डी ले लीजिए यहाँ पे या फिर यहाँ पे बी ले लीजिए। तो बी डी पूरा तो 6.4 है, लेकिन जब मैं यहाँ पे ऐसे लेता हूँ कि यहाँ पे डी होगा तो ओ डी, ओ डी कितना हो जाएगा, ओ डी हो जाएगा किसका, बी डी का हाफ, ठीक है। तो 6.4 का हाफ हो जाएगा, तो यह आ जाएगा 3.2। उसी तरह से मेरा क्या हो जाएगा, ओ बी भी हो जाएगा, तो ओ बी भी 3.2 सेंटीमीटर ही रहेगा। तो अब मैं यहाँ पे ले लेता हूँ, मैं यहाँ पे मानता हूँ कि डी है, ठीक है। तो ओ डी को मैं कितना लूँगा, ये लूँगा मैं 3.2 सेंटीमीटर। तो मैं इस पर कंपास पे फिक्स कर लेता हूँ इसको 3.2, तो ये आ गई मेरे पास 3.2, ठीक है। तो लगा देता हूँ मैं एक आर्क यहाँ से, और ये किस पे रहेगी, ये रहेगी डी, ठीक है। तो ये 3.2 सेंटीमीटर आ गई। अभी मैं सेम ओ से इधर की तरफ लगा देता हूँ, ओ से ए की तरफ, नहीं ओ से ए की तरफ नहीं, ओ तो ये तो मेरे पास है, बी की तरफ लगा देता हूँ, तो यहाँ पे, ठीक है, ये भी 3.2 सेंटीमीटर रहेगी। और ये पॉइंट क्या रहेगा, ये रहेगा बी। अभी मैं क्या करा देता हूँ, उनको ज्वाइन करा देता हूँ, बी को ए से, ठीक है ना, सभी पॉइंट को ज्वाइन करा देता हूँ मैं आपस में, और बी को सी से, उसी तरह से इसको ए को डी से, ठीक है, और सी को डी से, तो इस तरह से जो हमारा A B C D rhombus है वो कंस्ट्रक्ट हो जाता है। अभी हमें इसकी स्टेप्स ऑफ construction राइट करने हैं जो मैंने पहले से ही राइट कर रखे हैं, तो मैं यहाँ पे ले लेता हूँ उनको। सबसे पहले हमने क्या किया, ड्रॉ किया ए सी 5.8 सेंटीमीटर, ये पूरा 5.8 सेंटीमीटर है, ये ड्रॉ किया हमने। उसके बाद हमने क्या किया, ड्रॉ एक्स वाई परपेंडिकुलर, तो जो एक्स वाई है ये परपेंडिकुलर बाइसेक्टर ड्रॉ किया हमने बी डी का एट ओ, ठीक है ना। तो ओ पर ये परपेंडिकुलर बाइसेक्टर आ जाता है, ठीक है। इसके बाद हमने क्या किया, cut off O D 3.2 centimetre, O D को हमने कट किया 3.2 centimetre and O B 3.2 centimetre, उसी तरह से ओ बी को कट किया 3.2 सेंटीमीटर, क्योंकि ये बी डी के क्या है, हाफ हो जाएंगे, ठीक है। Now join A B A D and B C C D, तो इसके बाद हमने A B A D B C और सी डी को मिलाया, A B A D B C C D इनको मिलाया, hence A B C D is our required rhombus. तो इस तरह से जो हमारा A B C D rhombus है वो कंस्ट्रक्ट हो जाता है। नेक्स्ट है इसके पार्ट नंबर 5 का question नंबर 1। तो यहाँ पे हमें पी क्यू आर एस एक ट्रेपीजियम कंस्ट्रक्ट करना है इन गिवन मेजरमेंट्स का यूज करके। तो जब भी हमारे पास इस तरह के क्वेश्चंस आते हैं तो हम सबसे पहले उसका एक रफ स्केच ड्रॉ करते हैं। तो यहाँ पे मैंने P Q R S trapezium के एक रफ स्केच ड्रॉ कर लिया है। अभी हम यहाँ पे जो मेजरमेंट है इनको फिल कर लेते हैं। तो पी क्यू कितना है, ये है 7 सेंटीमीटर, तो यहाँ से यहाँ तक ये पूरा 7 सेंटीमीटर, ठीक है ना। पी क्यू, क्यू आर है मेरे पास 4.5 सेंटीमीटर, आर एस है 3.5 सेंटीमीटर एंड एस पी है 4 सेंटीमीटर, ठीक है। इस रफ स्केच का यूज करके हमें जो trapezium P Q R S है वो कंस्ट्रक्ट करना है। लेकिन जब हम ये देखते हैं ना यहाँ पे, देखो मैं पी क्यू तो आसानी से बना लूंगा कि यहाँ पे बेस लाइन बना लूंगा मैं, ठीक है, पी क्यू 7 सेंटीमीटर। अब मैं पी से लगा भी दूंगा मान लीजिए यहाँ पे 4 सेंटीमीटर की आर्क, तो मैं दूसरा कहाँ से लूंगा, मैं इसको इधर लूँ, इधर लूँ, या फिर मैं पी से इधर की तरफ लूँ, इधर की तरफ लूँ, इधर की तरफ लूँ, कहाँ की तरफ लूँगा ये मुझे आइडिया नहीं लगेगा, ठीक है। तो इसलिए मैं क्या करूँगा, पी से ना, देखो हमें पता है कि जो ट्रेपीजियम होता है ना उसकी जो अपोजिट साइड्स हैं वो क्या होती हैं, पैरेलल होती हैं, ठीक है, पैरेलल होती हैं। तो मैं इस तरह करके यहाँ पे एक ट्रेपीजियम ड्रॉ कर सकता हूँ। मतलब ट्रेपीजियम कैसे करूँगा, मैं इसको ले लेता हूँ यहाँ से कि पी से ना ये 3.5 सेंटीमीटर होगा, क्यों 3.5 क्यों, क्योंकि इसका हो जाएगा हाफ। देखो मुझे यहाँ पे 3.5 चाहिए इधर की तरफ, तो मैं क्या करता हूँ इधर से 3.5 सेंटीमीटर रेडियस की आर्क लगा देता हूँ ऐसे, ठीक है ना। मैं आपको ऐसे बता रहा हूँ कि हम फे-, जो हमारा वो ना फेयर स्केच होगा उसमें इस तरह से करेंगे, लेकिन रफ में एक बार करना हमारा, हमें ज़रूरी है, ठीक है, जिससे कि हम ईजिली इसको कंस्ट्रक्ट कर सकें। तो यहाँ पे मैं क्या करूँगा, आर्क लगा के एक लाइन खींच दूंगा ऐसे, ठीक है, तो ये बन जाएगा एक ट्रेपीजियम। तो मैं इसको मान लीजिए एक्स मान लूंगा। तो फिर मुझे क्या करना होगा, यहाँ पे ना पहले एक ट्राइंगल कंस्ट्रक्ट करना होगा इस तरह से। ये मैं ट्राइंगल कंस्ट्रक्ट कर दूंगा पहले इधर, ठीक है, मतलब इस, इस बेस लाइन पे ऐसे, ये एस, ये पी और ये एक्स, इधर से ये 4 सेंटीमीटर का, और ये भी 4.5 हो जाएगा। क्यों, क्योंकि अपोजिट साइड देखो ये बन गया पैरेललोग्राम, ये 3.5 है, ये 4.5, ये 4.5, तो पैरेललोग्राम की जो अपोजिट साइड है वो होती है इक्वल। तो मैं यहाँ से एक्स से 4.5 सेंटीमीटर की आर्क लगाऊंगा एक इधर और पी से लगाऊंगा, तब ये ट्राइंगल फॉर्म हो जाएगा। फिर ये तो हमारा Quadrilateral वो पैरेललोग्राम है, वो हम आसानी से बना सकते हैं। तो अभी हम देख लेते हैं यहाँ पे हमें क्या करना होगा, एक पी क्यू का वो बनाना होगा लाइन सेगमेंट सेवन सेंटीमीटर का, ठीक है। तो मैं यहाँ पे बना लेता हूँ इसको पी क्यू, ठीक है, सेवन सेंटीमीटर। तो ये आ गया मेरे पास पी क्यू, ठीक है, सेवन सेंटीमीटर है टोटल। कितना है ये, सेवन। मैं यहाँ पे लिख लेता हूँ नीचे थोड़ा सा। अभी मुझे क्या करना है, इसके अकॉर्डिंग यहाँ पे पी एक्स पे थ्री पॉइंट फाइव सेंटीमीटर रेडियस का आर्क लगाना है, ठीक है। तो मैं क्या करूँगा, इसको कंपास पे फिक्स करूँगा, ठीक है ना। कंपास को मैं फिक्स कर लेता हूँ थ्री पॉइंट फाइव सेंटीमीटर रेडियस पे, तो ये आ गया। तो मैं पी से थ्री पॉइंट फाइव सेंटीमीटर रेडियस की आर्क लगा देता हूँ ऐसे, ठीक है, यहाँ पे। तो इसको मैं मान लेता हूँ पॉइंट एक्स, मैंने यहाँ पे माना है, तो इधर थ्री पॉइंट फाइव सेंटीमीटर लगा देते हैं। अभी क्या करना है, पी से एक आर्क लगानी है फोर सेंटीमीटर की, पी से लगानी है, ठीक है ना। यहाँ पे दिया हुआ है पी से एस तक की जो डिस्टेंस है वो कितनी है, फोर सेंटीमीटर है। तो फोर पे मैं फिक्स कर लेता हूँ कंपास को, ये हो गया। तो यहाँ पे दिख रहा है कुछ ट्रायंगल टाइप बनेगा, है ना, तो मैं इस इधर की तरफ ले लेता हूँ यहाँ पे ऐसे, तो ये फोर सेंटीमीटर हो गया, ठीक है। अब क्या करना है, पी से तो मैंने ले ली फोर सेंटीमीटर की आर्क, अब मुझे एक्स से लेना है कितना, फोर पॉइंट फाइव। मैंने बताया था फोर पॉइंट फाइव क्यों लिया, क्योंकि यहाँ पे जो ये लाइन आई, ये आया ना पी क्यू, तो ये इसके इक्वल है पी क्यू के, क्योंकि पैरेललोग्राम फॉर्म हो गया यहाँ पे एक्स क्यू आर एस, ठीक है। तो जितना आर क्यू है उतना ही क्यू एक्स एस होगा, ठीक है भाई। तो इसलिए मैं फोर पॉइंट फाइव के लूंगा, तो मैं अभी फोर पॉइंट फाइव पे फिक्स कर लेता हूँ इसकी लेंथ को। अभी यहाँ से एक आर्क लगा देता हूँ, और तो ये आर्क जो है इंटरसेक्ट करती है किस पे, एस पे करती है। देखो रफ स्केच को, तो रफ स्केच के अकॉर्डिंग करना है हमें, एस पे करती है। अभी हम क्या करा देते हैं, इनको ज्वाइन करा देते हैं दोनों को, ठीक है ना, मतलब पी एस को और एक्स एस को, इन दोनों को ज्वाइन करा दिया मैंने, पी एस और एक्स एस, ठीक है। उसके बाद हमें क्या करना है, यहाँ से जो ये है क्यू, क्यू से 4.5 सेंटीमीटर रेडियस की आर्क लगानी है। तो ये अभी 4.5 पे मैंने किया था, तो क्यू से लगा देते हैं, देखो ना 4.5 पे ही है ये, तो क्यू से लगा देते हैं 4.5 सेंटीमीटर रेडियस की आर्क। तो ये मैंने लगा दी, ठीक है। अभी क्या करना है, एस से लगाना है 3.5 सेंटीमीटर रेडियस का, तो इसमें फिक्स कर लेते हैं इसको 3.5। प्रीवियस आर्क को कट करते हुए किस पे, पॉइंट आर पे, पहली वाला आर्क ये थी तो एस से लगाएंगे हम, और ये पहली वाली आर्क को कट करेगा किस पे, पॉइंट आर पे। मैं इधर आर ले लेता हूँ। अभी ज्वाइन करा देते हैं इनको, किस किस को, आर क्यू को, एक तो आर क्यू को ज्वाइन करा दें और एक आर एस को ज्वाइन करा दें, ठीक है, आर एस। तो इस तरह से जो हमारा ट्रेपीजियम है पी क्यू आर एस ये फॉर्म हो जाएगा। मैं यहाँ पे डायमेंशन लिख देता हूँ इसकी, ये फोर सेंटीमीटर, ये फोर पॉइंट फाइव सेंटीमीटर, ये हमने three point five centimetre radius की आर्क लगाई और ये पूरा तो सेवन सेंटीमीटर था ही, ठीक है ना। और ये भी हमारे पास फोर पॉइंट फाइव रहेगा क्योंकि ये क्या बन गया अब, ये बन गया ट्रैप ओ पैरेललोग्राम, ठीक है। अपोजिट साइड इक्वल होंगी इसकी, ये फोर पॉइंट फाइव सेंटीमीटर और ये थ्री पॉइंट फाइव सेंटीमीटर आ गया था हमारे पास। तो इस तरह से जो हमारा ये ट्रेपीजियम पी क्यू आर एस ये फॉर्म हो जाएगा। अभी इसकी construction देख लेते हैं। तो construction के स्टेप्स मैंने यहाँ पे राइट कर लिए, तो जो जो मैंने यहाँ पे किया था वो वो राइट कर, कर लिया है। तो पहले हमने क्या किया था, पी क्यू ड्रॉ किया सेवन सेंटीमीटर, तो draw P Q seven centimetre and cut off P X is equal to three point five centimetre from P Q. P Q से हमने क्या किया, तीन पॉइंट पाँच सेंटीमीटर रेडियस की आर्क लगा के इसको कट किया है, ठीक है। उसके बाद हमने क्या किया, एक्स से फोर पॉइंट फाइव सेंटीमीटर रेडियस की एक आर्क लगाई। आप पहले इसमें कोई सा भी लिख सकते हो, पी से ले लो, एक्स से ले लो, बात एक ही है, क्योंकि हमें एक के बाद एक ही खींचनी होंगी यहाँ पे, ठीक है। फिर हम क्या करेंगे, four point five five centimetre radius की आर्क लगा के पी से फिर हम एक्स से लगाएंगे, ठीक है ना, फोर पॉइंट फाइव सेंटीमीटर की, और वो प्रीवियस आर्क को कट करेगा एस पे। उसके बाद हमने क्या किया, क्यू से लगाई ना, ज्वाइन करा दिया P S and X S को, हाँ ज्वाइन कराया था ना इन दोनों को। इसके बाद क्यू से ड्रॉ किया हमने एक आर्क रेडियस फोर पॉइंट फाइव सेंटीमीटर का, क्यू से हमने ड्रॉ किया था। फिर हमने किससे ये ड्रॉ किया, एस से ड्रॉ किया और इन दोनों को मिला दिया, वही चीज़ें मैंने यहाँ पे राइट की, ठीक है। Now join S R and Q R, तो इस तरह से जो ट्रेपीजियम पी क्यू आर एस है वो फॉर्म हो जाएगा। नेक्स्ट है इसके पार्ट नंबर फाइव का question नंबर टू। तो यहाँ पे हमें पी क्यू आर एस एक ट्रेपीजियम construct करना है इन गिवन मेजरमेंट्स का यूज करके। तो जब भी हमारे पास इस तरह के क्वेश्चंस आते हैं तो हम सबसे पहले उसके लिए एक रफ स्केच ड्रॉ करते हैं। तो P Q R S trapezium का मैंने यहाँ पे रफ स्केच बना लिया है। मैंने इनको इस तरह से लिया है पी क्यू आर एस, आप किसी भी तरह से ले सकते हैं इनको, ठीक है ना, क्लॉकवाइज एंटी क्लॉकवाइज, आप यहाँ पे भी रख सकते हो, क्यू रख सकते हो, आर एस, ठीक है। मुझे इस तरह से सूटेबल लगा तो मैंने ये ले लिया है। तो यहाँ पे जो आर एस है वो मैं फिल कर लेता हूँ, कितना है इसकी जो मेजरमेंट है मैं सारी फिल कर लेता हूँ। तो आर एस यहाँ पे दिया गया है एट सेंटीमीटर, एंगल पी दिया गया है यहाँ पे वन हंड्रेड ट्वेंटी डिग्री, आर दिया गया फोर्टी फाइव एंड पी एस है यहाँ पे फोर पॉइंट सेवन सेंटीमीटर, ठीक है। अब देखिए जब मैं इसको बनाने का करूँगा ना ट्राई, तो यहाँ पे मुझे ये एंगल निकालना होगा, ठीक है ना, ये वाला, क्योंकि मैंने इसको बेस माना है तो मैं ये एंगल निकाल लेता हूँ। चलो पहले ना बना के देख लेते हैं इसको कि इससे हम फॉर्म कर सकते हैं या नहीं कर सकते जो ये दिए गए हैं, ठीक है ना, या फिर ये इनसफिशियंट है, हमें कुछ और भी निकालना होगा। तो मैं क्या कर लेता हूँ, यहाँ पे आर एस ले लेता हूँ। तो आर एस कितना है यहाँ पे, ये है एट सेंटीमीटर, ठीक है। तो मैं इसको ले लेता हूँ आर एस एट सेंटीमीटर, इधर ले लेता हूँ मैं।
ठीक है, एट सेंटीमीटर आर एस। तो ये हो गया R S, R S right कर देता हूँ और ये है एट सेंटीमीटर। अब हमें क्या करना है, यहाँ से फोर्टी फाइव डिग्री का एंगल बनाना है, किस पे, आर पे। तो मैं आर पे फोर्टी फाइव डिग्री का एंगल प्रोटेक्टर की हेल्प से बना देता हूँ, ठीक है। ये रहा यहाँ पे। विदाउट प्रोटेक्टर भी कर सकते हो इस तरह से कि पहले आप नाइन्टी डिग्री का एंगल फॉर्म कर लीजिए, हम विदाउट प्रोटेक्टर कर लेते हैं। चलो आर पे पहले नाइन्टी डिग्री का कर लेते हैं, फिर उसको बाइसेक्ट कर लेंगे। तो ये मैं नाइन्टी डिग्री का बना रहा हूँ पहले, ठीक है ना। तो कैसे बनाते हैं नाइन्टी डिग्री का, पहले ये करेंगे हम, उसके बाद हम सिक्सटी डिग्री का आर्क लगाएंगे पहले, फिर उसके बाद यहाँ से सिक्सटी से वन ट्वेंटी के लगाएंगे, ठीक है ना। ये वन ट्वेंटी का आर्क लगा दी मैंने, फिर इन दोनों का बाइसेक्ट करके नाइन्टी आ जाएगा ये वाला, ठीक है। तो ये मेरे पास नाइन्टी आ गया, तो पहले मैं नाइन्टी बना लेता हूँ। तो ये नाइन्टी आ गया ना यहाँ पे, ठीक है। इसको डैश डैश कर देता हूँ क्योंकि मुझे ये नहीं चाहिए, मुझे इसका यूज करके फोर्टी फाइव डिग्री निकालना है। ये और मीट करा देता हूँ क्योंकि मुझे इसकी हेल्प की ज़रूरत पड़ेगी यहाँ पे। अब मैं क्या करूँगा, यहाँ से इसका नाइन्टी का बाइसेक्ट कर देता हूँ। तो नाइन्टी का बाइसेक्ट करके आ जाएगा मेरे पास फोर्टी फाइव। तो मैं इधर एक आर्क लगा लेता हूँ, ऐसे पूरा कर लेता हूँ इसको, ठीक है ना। और यहाँ से जो ये इस वन एट्टी वाली आर्क को इसने यहाँ पे इंटरसेक्ट किया था, इस, इस जगह पे, ठीक है ना, जहाँ पे मेरा स्टील पॉइंट है, मैं एक और आर्क लगा देता हूँ यहाँ पे प्रीवियस आर्क को कट करके। तो ये जो आया ना, ये फोर्टी फाइव डिग्री का एंगल है, ठीक है ना, जी, ये जो अभी आया है। तो मैं यहाँ पे एक लाइन खींच देता हूँ, ठीक है, इस तरह से। ये फोर्टी फाइव डिग्री का एंगल है, ठीक है भाई। इसको ले लेते हैं एक्स, यहाँ पे क्या है, एक्स मान लेते हैं इसको। अभी देखिए यहाँ पे ना मैं राइट कर देता हूँ कितने का है, फोर्टी फाइव डिग्री का। ये हमें कुछ नहीं दिया हुआ कि आर क्यू कितना है, लेकिन एस से दिया हुआ है, पर एस पे मैं क्या लूँ, अब मेरे पास कुछ भी नहीं है, मैं इधर ही मुझे पी पे बनाना है, कहीं यहाँ पे पी आएगा, पी पे मुझे बनाना है वन ट्वेंटी डिग्री का एंगल। तो मैं किधर से लूँ इसको, आईडी नहीं लग रहा कोई यहाँ पे। तो क्या करूँगा मैं यहाँ पे ना, देखो पी और एस का यूज करके मैं क्या निकाल लूँगा, एस एंगल निकाल लूँगा, क्योंकि जो पी और एस है ना, देखो यहाँ पे इसने पहले ही बोल रखा है कि जो पी क्यू है वो पैरेलल है आर एस के, और जब पी क्यू पैरेलल होगी आर एस के, तो इसका मतलब क्या है कि ये दोनों एंगल जो हैं, ये ट्रांसवर्सल लाइन होगी पी एस, ये दोनों एंगल होंगे कोइंटीरियर। तो मैं यहाँ पे लिख लूँगा एंगल पी प्लस में angle S it is equal to one eighty degree. क्यों? क्योंकि ये हैं कोइंटीरियर एंगल्स, ठीक है। पी यहाँ पे वन ट्वेंटी है, एस निकालना है मुझे तो वन एट्टी डिग्री, तो एस की वैल्यू निकाल लूँगा वन एट्टी डिग्री में से वन ट्वेंटी माइनस होकर आ जाएगा, तो ये आ जाएगा सिक्सटी डिग्री। तो एंगल एस पे, एंगल एस है मेरा सिक्सटी डिग्री का, तो मैं एस पे सिक्सटी डिग्री का एंगल बना दूंगा, ठीक है ना। तो बिना कम उसका प्रोटेक्टर का यूज़ करके ही बना देते हैं हम। ये यहाँ पे ये आ जाएगा इस तरह से, ठीक है, यहाँ पे मीट करा देता हूँ इसको। तो इससे जो पहली आर्क लगेगी, ठीक है, वो सिक्सटी डिग्री की होगी पहली आर्क, ठीक है भाई। अभी क्या करा देते हैं, इनको ऐसे मीट करा देते हैं, यहाँ पे लाइन को बढ़ा देते हैं थोड़ा सा, ऐसे बढ़ा देता हूँ मैं, ठीक है।
तो ये मान लीजिए आपकी कितनी है, मैं इसको बाद में लिख लूँगा, हो सकता है इससे आगे चली जाए ये लाइन, ठीक है। तो अभी देखिए यहाँ पे एस पी कितना है, एस पी है 4.7, तो मैं क्या करता हूँ यहाँ पे 4.7 को फिक्स कर लेता हूँ कंपास पे और यहाँ से आर्क लगा दूंगा एक, तो ये 4.7 है, ठीक है। अब मैं इसको क्या ले लेता हूँ, इसको मैं ले लेता हूँ वाई, ठीक है ना, और ये 4.7 है। एस वाई को किस पे इंटरसेक्ट करेगा, ये करेगा पी पॉइंट पे, तो ये पी पॉइंट है। अब हमें यहाँ पे क्या करना है, पी पे, पी पे है 120 डिग्री का एंगल, तो मैं पी पे 120 डिग्री का एंगल बना दूंगा इसको थोड़ा सा ऐसे करके, ठीक है। तो 120 का बनाते हैं, चलो इसका यूज करके कंपास का ओनली, तो ये आ जाएगा यहाँ पे इस तरह से, ये आर्क लगा देंगे हम, ठीक है। ये तो इधर से पहली आर्क लगती है 60 डिग्री की और दूसरी आर्क लगती है किसकी, 120 डिग्री की, तो ये 120 डिग्री का एंगल है। अब इसको करा देते हैं हम मीट, ठीक है। तो ये मीट करेगा कहाँ पे, ये इधर मीट करेगा, इस तरह से जाएगा, ठीक है ना, इससे इंटरसेक्ट होते हुए ये। तो ये किस पे मीट कर रहा है यहाँ पे, ये कर रहा है क्यू पे, ठीक है ना। तो इस तरह से हमारा जो ये ट्रेपीजियम है पी क्यू आर एस, ये कंस्ट्रक्ट हो जाता है। बाकी जो चीज़ें यहाँ पे लिखनी थी ये, हाँ ये और है, ये 105 डिग्री और ये 60 डिग्री, ठीक है। तो इसकी जो construction है ना, वो मैंने यहाँ पे स्टेप्स ऑफ construction राइट किए हुए हैं, तो वो मैं बोल देता हूँ। इधर देखो, तो यहाँ पे क्या है, सबसे पहले हमने क्या किया, स्टेप वाइज आर एस हमने ड्रॉ किया 8 सेंटीमीटर, लिख देंगे draw R S it equal to 8 centimetre. उसके बाद हमने किया एस आर एक्स, है ना, ये S R x 45 degree. उसके बाद हमने यहाँ पे निकाला था इसको 60 डिग्री का एंगल एस को कोइंटीरियर एंगल्स का यूज करके, ठीक है ना। तो ये आ गया मेरे पास कितना, 60 डिग्री। तो हमने किया draw R S Y 60 degree, R S Y 60 degree draw किया। उसके बाद एस पी पे कट ऑफ किया 4.7 सेंटीमीटर, ठीक है, कितना, 4.7 सेंटीमीटर, ठीक है, एस वाई से। इसके बाद हमने क्या किया, ड्रॉ एस पी जेड। तो ये S P Z, S P Z कह सकते हो, या थोड़ा सा आगे बढ़ा देते हैं इसको, मैंने पूरा लिख लिया इसको, एस पी जेड, ठीक है ना, ये कोई बात नहीं, जेड लिख देते हैं इसको हम, S P Z 120 degree which intersect R S at Q, जो क्या करता है आर एक्स को क्यू पे इंटरसेक्ट करता है यहाँ पे, ठीक है। Hence P Q R S is our required trapezium. Next है इसके पार्ट नंबर 5 का question नंबर 6। तो यहाँ पे हमें ए बी सी डी एक ट्रेपीजियम कंस्ट्रक्ट करना है इन गिवन मेजरमेंट्स का यूज करके। तो जब भी हमारे पास इस तरह के क्वेश्चंस आते हैं तो हम सबसे पहले उसके लिए एक रफ स्केच ड्रॉ करते हैं। तो यहाँ पे मैंने A B C D trapezium का एक रफ स्केच ड्रॉ कर लिया है, ठीक है। अभी जो ये गिवन मेजरमेंट्स हैं इनको फिल कर लेते हैं इसमें। तो ए बी यहाँ पे है 5.5 सेंटीमीटर, ए डी है यहाँ पे 4.5 सेंटीमीटर एंड एंगल ए है यहाँ पे 65 डिग्री, ठीक है। और सी डी है कितना यहाँ पे, ये है 4 सेंटीमीटर। तो अभी हमें क्या करना है, जो ये बेस लाइन है ना इसकी, इसको ड्रॉ कर लेना है ए बी। तो ए बी मैं ले लेता हूँ यहाँ पे कितना है 5.5 सेंटीमीटर, ठीक है। तो मैं इधर ले लेता हूँ ए बी, 5.5 सेंटीमीटर, ठीक है। तो ये 5 एंड ये फाइव एंड हाफ, तो ए बी आ गया यहाँ पे 5.5 सेंटीमीटर। अब क्या करना है, जो ए पे है ना ये एंगल 65 डिग्री, इसको मैं क्या कर लेता हूँ, बना लेता हूँ यहाँ पे इसका प्रोटेक्टर का यूज़ करके, ठीक है ना। ए पे 65 डिग्री का एंगल, तो ये 65 डिग्री का होगा। कहाँ पे गया 65, इधर देखो। अब ये कैसे लगाते हैं, कई बच्चों को कन्फ्यूजन रहती है इसमें कि हम यहाँ पे 65 ये वाला लें, ये वाला, या फिर 65 ये वाला लें। तो इसका सीधा सा तरीका है कि जब भी आपकी बेस लाइन राइट हैंड की तरफ हो, देखो ये रही बेस लाइन, ये सीधे हाथ की तरफ है ना इस प्रोटेक्टर के अकॉर्डिंग, तो जब भी आपकी बेस लाइन सीधे हाथ की तरफ हो तो हम लेते हैं हमेशा नीचे वाले। तो नीचे वाला कौन सा है आपका, ये है, तो इसमें 60 और 70 में हम ले लेते हैं इधर। अगर ये बेस लाइन उधर होती तो हम लेते हैं ऊपर वाले 65 डिग्री का एंगल, ठीक है। तो यहाँ से बना देंगे हम इसको इस तरह से, इसको मैं ले लेता हूँ एक्स, ठीक है। अब क्या करना है हमें, ये तो यहाँ पे आ गया 65 डिग्री का एंगल। अब देखो दूसरी चीज़ क्या कर सकते हैं यहाँ से, ये है ना जो ए डी, ठीक है ना, ये 4.5 सेंटीमीटर का है, तो क्या करेंगे यहाँ से 4.5 सेंटीमीटर पे कंपास को फिक्स करेंगे। तो ये मैंने 4.5 पे फिक्स कर लिया इसको, और यहाँ से एक आर्क लगा दी, ठीक है ना, ऐसे। तो ये 4.5 पे फिक्स हो, ये कट हो गया, ठीक है ना। तो ये कितने पे, किस पे कट होती है यहाँ पे, डी पे। तो ए एक्स को यहाँ पे मैंने किस पे कट किया है, 4.5 सेंटीमीटर पे, यहाँ से आर्क लगा दी एक। इसके बाद हम क्या करते हैं, देखो इसके बाद कैसे बना सकते हैं, नहीं बना सकते, बी से भी नहीं बना सकते कोई, ये तो है मेरे पास डी, लेकिन मैं इसको डी से किधर लूँ, 4 सेंटीमीटर में ऐसे लूँ, ऐसे लूँ, या फिर किस तरह से लूँ। तो इसके लिए ना हम एक चीज़ यूज़ करेंगे, हमें पता है कि यहाँ पे जो ए बी है वो डी सी के पैरेलल है। देखो यहाँ पे रिलेशन दिया हुआ है, ए बी डी सी के पैरेलल है, तो यहाँ पे ए बी है, ये डी दे रखा है, तो यहाँ पे कहीं सी होगा, ये इसके पैरेलल होगा। और जब पैरेलल होती हैं लाइन्स, मतलब अगर मैं कहूँ कि ये जो है इसके पैरेलल है, जब पैरेलल होती हैं तो उनके जो कॉरेस्पॉन्डिंग एंगल है वो होते हैं इक्वल। तो मैं मान लो इसको ऐसे प्रोड्यूस कर लूँ थोड़ा सा, ठीक है, तो यहाँ पे जो एंगल होगा ये इसके कॉरेस्पॉन्डिंग होगा, तो इसका मतलब मैं यहाँ पे इधर कोई एंगल बना सकता हूँ ऐसे, यहाँ पे इधर बाहर की तरफ, तो मैं इस पे 65 डिग्री का एंगल बना दूँ, है ना। तो मैं यहाँ पे बना लेता हूँ इसको डी, डी पे मैं बना लेता हूँ 65 डिग्री का एंगल, ठीक है भाई। तो ये 65 होगा क्योंकि बेस लाइन अब मैं किधर की तरफ ले रहा हूँ, मैं इधर बाहर की तरफ ले रहा हूँ यहाँ पे, ठीक है। तो ये किसकी तरफ होगा, देखो अगर मैं इसको ऐसे मान लूँ कि ये यहाँ पे आए, ठीक है, तो मेरा एंगल तो इधर की तरफ रहेगा ना, मतलब बेस लाइन इधर की तरफ रहेगी। तो जब मैं इधर की तरफ लूँगा तो कहाँ पे होगा, ये आएगा यहाँ पे 65, ठीक है। तो ये मैं मीट करा देता हूँ ऐसे, मतलब थोड़ा लाइन में बढ़ा देता हूँ यहाँ से आगे, इधर, ये मैं ले लेता हूँ क्या, वाई, इसको मैं वाई ले लेता हूँ यहाँ पे, ठीक है, वाई आप सीधा ले लेना इसको ऐसे। तो ये 65 डिग्री का एंगल है यहाँ पे। अब मुझे क्या करना है, मुझे रास्ता मिल गया यहाँ पे इस तरह की, सीधा सीधा मुझे यहाँ पे आर्क लगानी है। तो डी से मैं 4 सेंटीमीटर रेडियस की आर्क लगा दूंगा। तो मैं इसको क्या करूँगा, कंपास पे फिक्स कर लेता हूँ, 4 सेंटीमीटर रेडियस हो गई। अब मैं डी से आर्क लगा देता हूँ एक, तो ये इधर आर्क लग गई इसकी, ठीक है। इसको मैं ले लेता हूँ, क्या आएगा ये पॉइंट, ये आएगा सी। जब मैं रफ स्केच में देखता हूँ तो ये आता है सी पॉइंट, ठीक है। अब क्या करना है, इस पर लिख देना है 4 सेंटीमीटर, बस ये पॉइंट आ गया और ये पॉइंट बच गया मेरा, तो इनको मैं ज्वाइन करा देता हूँ। तो ये मैं ज्वाइन करा दिया, ठीक है। तो इस तरह से हमारा जो ये क्वाड ये ट्रेपीजियम है ए बी सी डी, ये कंस्ट्रक्ट हो जाता है। तो इसके कुछ स्टेप्स ऑफ construction है जो मैंने पहले ही राइट कर लिया यहाँ पे। तो जो जो हमने किया है वो, वो यहाँ पे इस तरह से राइट किया है, ठीक है। तो देखो सबसे पहले हमने क्या किया था, ए बी ड्रॉ किया था 5.5 सेंटीमीटर। उसके बाद हमने ये बी ए एक्स, ठीक है, हमने क्या किया, B A X 65 degree का एंगल बनाया और कट ऑफ किया A D 4.5 centimetre, ठीक है ना, ए एक्स पे। उसके बाद हमने क्या किया, यहाँ पे डी पे जो ये है ना मेरा एक्स डी वाई, ये 65 डिग्री मैंने ड्रॉ किया। देखो यहाँ पे draw X D Y 65 degree, क्यों किया, क्योंकि ए बी पैरेलल है सी डी के, तो ये कॉरेस्पॉन्डिंग एंगल बनेंगे है ना बाहर की तरफ। And cut off D C, तो जो डी सी है, अच्छा इसको मैंने क्या ले लिया, यहाँ पे सी आएगा ये, ठीक है। And cut off D C it is equal to 4 centimetre. Now join, आपका ज्वाइन बी सी, तो बी सी को ज्वाइन करा दिया मैंने इस तरह से। तो इस तरह ए बी सी डी जो है हमारा रिक्वायर्ड ट्रेपीजियम हो जाएगा। नेक्स्ट है इसके पार्ट नंबर 5 का question नंबर 10। तो यहाँ पे हमें ए बी सी डी एक ट्रेपीजियम कंस्ट्रक्ट करना है इन गिवन मेजरमेंट्स का यूज करके। तो जब भी हमारे पास इस तरह के क्वेश्चंस आते हैं तो हम सबसे पहले उसके लिए एक रफ स्केच ड्रॉ करते हैं। तो यहाँ पे मैंने ट्रेपीजियम ए बी सी डी का एक रफ स्केच ड्रॉ किया है। तो इसके बाद हमें क्या करना है कि जो ये मेजरमेंट्स दी गई हैं इनको फिल कर लेना है इसमें। तो ए बी यहाँ पे है 6.5 सेंटीमीटर एंड सी डी है 10 सेंटीमीटर। इसके बाद जो एंगल सी ए बी है, ये वाला एंगल यहाँ से सी ए बी ये है 45 degree, C B A, C B A ये है 75 डिग्री, ठीक है। अब हमें क्या करना है कि रफ स्केच का यूज करके जो ये ट्रेपीजियम है ए बी सी डी इसको कंस्ट्रक्ट करना है। तो इसके लिए मैं क्या करूंगा, यहाँ पे सबसे पहले जो इसकी बेस लाइन है ना उसको ले लेता हूँ। तो बेस लाइन है यहाँ पे 6.5 सेंटीमीटर, ड्रॉ कर लेते हैं 6.5, ठीक है। मैं इधर ले लेता हूँ इसको 6.5 यहाँ पे नीचे, ठीक है, 6.5, तो ये 6.5 आ गई, ठीक है। तो ए बी है ये 6.5 सेंटीमीटर। अब क्या करना है, ए पे 45 डिग्री का एंगल बनाना है, ठीक है। तो ए पे मैं 45 डिग्री का एंगल बना लेता हूँ यहाँ से प्रोट्रैक्टर का यूज करके, तो ये आ गया, ठीक है भाई, 45 डिग्री का एंगल कहाँ पे बनेगा, ये 40 और 50 के बीच में, तो ये रहा 45 डिग्री। ठीक है, इसको क्या करा देते हैं, मीट करा देते हैं, यहाँ से थोड़ा एक्स्ट्रा कर देते हैं, लाइन है ना ये, इसको यहाँ तक बढ़ा देते हैं हम। ठीक है, इसको हमने इधर तक बढ़ा लिया है, एक्स रख देते हैं इसका नाम यहाँ पे ए एक्स। अब बी पे क्या है, 75 डिग्री का एंगल है, मैं ये लिख देता हूँ, ये 45 डिग्री का बनाया हमने, और बी पे 75 डिग्री का। ठीक है, तो बी पे 75 का रखते हैं, तो ये 75 है यहाँ पे। ठीक है, तो इधर इसकी लाइन प्रोड्यूस कर देते हैं हम, ये, ये ले लेता हूँ मैं वाई है ये, तो यहाँ पे 75 डिग्री का एंगल। अब इसको किस तरह से बना सकते हैं, देखो जब रफ स्केच देखते हैं ना हम, तो यहाँ से ए डी कुछ है ही नहीं, सी से डी 10 सेंटीमीटर है, तो ये पॉइंट आपका जो है वो सी है, लेकिन सी से मैं 10 सेंटीमीटर इधर लूँ, यहाँ पे लूँ, इधर लूँ, कहाँ पे लूँ, हमें कोई आइडिया नहीं लग रहा है इसका। ठीक है, लेकिन जब मैं देखता हूँ यहाँ पे कि जो ये ट्राइंगल है ना, ये बन रहा है ट्राइंगल ए बी सी, तो इसमें से मैं एंगल सी निकाल सकता हूँ। एंगल सी का हम यूज करेंगे देखना बाद में। तो यहाँ पे मैं ले लेता हूँ इन ट्राइंगल, ये रफ स्केच के साइड में कर सकते हो आप, ठीक है ना, या उसके बाद कर सकते हो, इन ट्राइंगल ए बी सी। तो ए बी सी में दो एंगल तो मुझे दिए हुए हैं, तो तीसरा एंगल कैसे निकालेंगे, 180 में से जो गिवन एंगल है ना उनको माइनस कर देते हैं, तो ये 75 एंड ये माइनस 45 डिग्री, तो 180 में से 120 को माइनस करेंगे तो ये आ जाएगा कितना, 60 डिग्री। अब देखो ये तो मेरे पास आ गया कि ये 60 डिग्री है, मैं यहाँ पे बना लूँगा, मैं इसको बनाने से क्या फ़ायदा है, कोई फ़ायदा नहीं होगा, क्योंकि यहाँ से हम आर्क नहीं लगा सकते हैं 10 सेंटीमीटर की इस तरह से। तो इसके लिए मुझे ना ये पूरा एंगल सी ढूंढना होगा, डी सी बी, ठीक है ना, डी सी बी। तो अभी यहाँ पे हमें क्या दिखता है, एक रिलेशन दिखता है कि ए बी जो है वो सी डी के पैरेलल है, मतलब यहाँ पे जो लाइन बनी है ना, तो इधर सी डी आएगी कहीं, डी यहाँ पे आएगा पॉइंट, तो जो सी डी है वो इसके पैरेलल होगा। वैसे भी ट्रेपीजियम में हम पता, हमें पता है कि वन पेयर जो होता है, वन पेयर वो क्या होता है, पैरेलल होता है, ठीक है। तो जब यहाँ पे पैरेलल साइड आ जाएंगे तो ये ए सी बनेगी इसकी ट्रांसवर्सल, और ट्रांसवर्सल बन जाएगी तो जो यहाँ पे एंगल होगा वो यहाँ पे भी बनेगा, ठीक है। तो देखो मैं इसको कह सकता हूँ कि एंगल डी सी बी जो है, एंगल डी सी बी वो किसके इक्वल आएगा, वो आएगा ए सी, ये इसके बी ए सी के, नहीं डी सी ए कह रहा हूँ मैं यहाँ पे, D C A, D C A जो है वो किसके इक्वल आएगा, बी ए सी के, angle B A C 45 degree, ठीक है। तो ये भी मेरा निकल आया 45 डिग्री है। इसके बाद मुझे चाहिए क्या, पूरा डी सी बी, तो एंगल डी सी बी कैसे आएगा, एंगल डी सी बी आएगा इन दोनों को मिला के, डी सी बी पे ये दोनों आ गए ना 45 और 60, तो 45 डिग्री प्लस में 60 डिग्री है ना। इसको किया मैंने, देखो डी सी ए जो मेरा आया 45 डिग्री और ए सी बी जो ए सी बी मेरा आया 60 डिग्री, तो इन दोनों को मिला के बनेगा 105 डिग्री। तो मैं सी पे 105 डिग्री का एंगल बना लेता हूँ, ठीक है। तो सी पे बना लेते हैं 105 का, ठीक है। तो 105 कहाँ पे, ये रहा, इसके 100 और 10 के बीच में, इसको बढ़ा लेते हैं आगे, ठीक है।
यहाँ तक कर लिया मैंने इसको। अब देखो सी से जो डी है वो है टेन सेंटीमीटर, तो क्या करते हैं कंपास को फिक्स कर लेते हैं टेन सेंटीमीटर पे, ठीक है। तो ये रहा यहाँ पे, ठीक है, टेन सेंटीमीटर। तो इस पे एक आर्क लगा देते हैं, जो ये लाइन प्रोड्यूस हुई थी हमारी, ठीक है ना, वन हंड्रेड फाइव की। मैं पहले लिख लेता हूँ इसको, ये टोटल कितना था यहाँ पे, ये था वन हंड्रेड फाइव डिग्री, ठीक है। इसको मैं मान लेता हूँ क्या है, ये है जेड, ठीक है, क्योंकि एक्स वाई तो मैं पहले ले लिया, तो यहाँ पे मैंने इसको जेड ले लिया, और यहाँ पे इसने इसको इंटरसेक्ट किया सी जेड को, किस पॉइंट पे, इसने इसको किया डी पे इंटरसेक्ट, ठीक है ना। यहाँ से मैं देख लूँगा कि ये ए सी, तो इसके ऊपर आएगा डी। अभी इनको ज्वाइन करा देते हैं, किस किस को, ए डी को। एक तो ए डी को ज्वाइन करा दिया मैंने, और फिर बस ए डी ही ज्वाइन कराना, ये तो अपने आप आ जाती है लाइन। ये मैं लिख लेता हूँ, ये क्या है, टेन सेंटीमीटर है, ठीक है। तो इस तरह से जो हमारा Quadrilateral ये ट्रेपीजियम है ए बी सी डी, वो कंस्ट्रक्ट हो जाता है। अभी इसके स्टेप्स ऑफ construction राइट कर लेते हैं। तो जो जो हमने किया वो हम राइट कर लेंगे। तो ये देखो, ये मैंने पहले से राइट किए हुए हैं। तो यहाँ पे सबसे पहले मैंने क्या किया, ए बी ड्रॉ किया फाइव पॉइंट फाइव सेंटीमीटर। उसके बाद मैंने क्या किया, ड्रॉ किया बी ए एक्स, तो बी एक्स को फोर्टी फाइव डिग्री ड्रा किया मैंने, ठीक है। उसके बाद ए बी वाई को मैंने ड्रॉ किया, कितना, ए बी वाई है ये, ए बी एक्स नहीं, ए बी वाई। तो ए बी वाई को मैंने ड्रॉ किया seventy five degree, which intersect B Y at C. तो जो बी वाई को सी पे इंटरसेक्ट करती है, बिल्कुल ये जो ए एक्स है ये बी वाई को सी पे इंटरसेक्ट करती है, ठीक है ना। इसके बाद हम क्या करेंगे, यहाँ पे हमने किया था इसके बाद कि इधर मैंने ये फॉर्मेशन निकाली थी, ठीक है ना, पूरी। इसमें मुझे मिला था जो डी सी बी है वो एक सौ पाँच डिग्री, तो मैंने एक सौ पाँच डिग्री का एंगल ड्रॉ किया यहाँ पे, ड्रॉ बी सी जेड, तो मैंने बी सी जेड ड्रॉ किया एक सौ पाँच डिग्री का, and cut off C D, तो सी डी को कट किया कितने पे, टेन सेंटीमीटर, फोर कैसे लिख दिया, ठीक है ना, ये है टेन सेंटीमीटर। इसके बाद मैंने ज्वाइन करा दिया ए डी को, ठीक है ना, ज्वाइन ए डी, तो ए डी को ज्वाइन करा दिया। तो इस तरह से हमारा जो ट्रेपीजियम है वो कंस्ट्रक्ट हो गया।